Hey guys, what's up? कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आज के इस अमेजिंग से सेशन में। हम लोग कर रहे हैं CA Intermediate May 23 के लिए Fast Track कोर्स, और आज इस Fast Track कोर्स का 10th लेक्चर है। हम लोगों ने कल income from other sources start कर लिया था और आज income from other sources हम लोग कंप्लीट कर लेंगे, कंटिन्यू करके कंप्लीट कर लेंगे। जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर नए हैं, आप लोगों को अपना शेड्यूल बता देता हूं। तो रोज रात को 9 बजे यहाँ पर आप लोगों की Fast Track टैक्स की क्लासेस चलती है। इसमें हम पूरा डीटी आईडीटी सब कुछ कवर करने वाले हैं यहाँ पर। और अगर आप लोग जीएसटी डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो अनअकैडमी प्लस के वार्म अप बैच में मैं जीएसटी की डिटेल क्लासेस लेता हूँ। ये क्लासेस मंडे टू सैटरडे दोपहर को 2:45 पीएम पर कंडक्ट की जाती है। प्लस का ये वाला बैच देखने के लिए आपको अनअकैडमी प्लस का Subscription लेना होगा। Subscription कैसे लेते हैं वो मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Strategy Session का लिंक मिलेगा। मैंने एक वीडियो ली थी, मैंने एक सेशन आप लोगों के लिए कंडक्ट किया था जिसमें मैंने मई 23 वाले स्टूडेंट्स के लिए स्ट्रैटेजी डिस्कस की थी कि कैसे पढ़ना चाहिए, सिंगल ग्रुप देना चाहिए, बोथ ग्रुप देना चाहिए, कैसे डिसाइड करना चाहिए, what should you consider, कैसे रिविजन करना चाहिए। तो ये वाला सेशन आप एक बार जरूर देखना, जिससे आपको ये पता चलेगा कि एटलीस्ट रिविजन कैसे करना चाहिए। ये सारी चीजें आप लोगों को यहां पर पता चलेंगी। बाकी इस पूरे Fast Track कोर्स की Playlist मैंने बनाई हुई है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो भी नोट्स हैं, चैप्टर वाइज नोट्स मैं आप लोगों को अपलोड करके देता रहता हूं, तो वो नोट्स का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, राइट। नोट्स वाला जो लिंक है उसी के अंदर आपको एक शेड्यूल करके एक्सेल शीट भी दिखाई देगी, उस पर आप आगे का भी पूरा शेड्यूल चेक कर, चेक कर सकते हो कि किस दिन कौन सा चैप्टर होने वाला है। Just in case, just for your information, आप इस तरह से कर सकते हो, राइट। हम लोगों ने income from other sources कल स्टार्ट कर लिया था और income from other sources में काफी सारी चीजें हम लोगों ने पढ़ ली थी। बेसिकली हम लोगों ने गिफ्ट्स की टैक्सेबिलिटी को पूरी की तरह से कवर कर लिया था। एंड I hope कि आप लोगों ने क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर डी वो डिविडेंड वाले पोर्शन तक जितना भी ये था, जितने भी क्वेश्चंस थे वो सब आप लोगों ने कर लिए होंगे और आप लोगों ने उसका रिवीजन कर लिया होगा। चलो sir, let's get started with, अभी हम लोगों को करना है डिविडेंड। ये मनी वनी ये सब हो गया था, कई सारे क्वेश्चंस हम लोगों ने कर लिए थे और अब हम लोगों को आज डिविडेंड से हम लोगों को स्टार्ट करना है, ठीक है। Dividend, deemed dividend and its taxability. अगर आपको किसी कंपनी से डिविडेंड मिलता है या डीम्ड डिविडेंड क्या होता है और इनकी टैक्सेबिलिटी किस तरह से होती है उसके बारे में हम लोग आज बात करने जा रहे हैं, राइट। तो देखो sir, From previous year 2021, dividend received from domestic companies taxed in the hands of the shareholders under income from other sources. इससे पहले कभी भी अगर किसी कंपनी से डिविडेंड मिलता था तो उस पर टैक्स नहीं लगता था। Dividend received from foreign companies is taxed in the hands of shareholders under the head income from other sources. तो कुल मिलाकर बात इतनी सी है कि अगर आपको इंडियन कंपनी से या आपको फॉरेन कंपनी से डिविडेंड मिल रहा है, डिविडेंड का मतलब आप सब लोग समझते होंगे जब भी कोई कंपनी प्रॉफिट कमाती है तो अपने प्रॉफिट का थोड़ा सा शेयर वो शेयर होल्डर्स के साथ शेयर करती है अगर वो चाहे तो, तो उस प्रॉफिट को जो आपके पास कंपनी का शेयर ऑफ प्रॉफिट आता है उसको हम लोग डिविडेंड कहते हैं।
तो इंडियन कंपनी हो चाहे फॉरेन कंपनी हो, डोमेस्टिक कंपनी हो चाहे फॉरेन कंपनी हो, अगर किसी भी कंपनी से आपको डिविडेंड मिल रहा है तो आपके हाथ में वो टैक्सेबल किया जाएगा under the head income from other sources. Of course अगर कोई फाइनेंशियल कंपनी हो तो उसकी बात हम लोग यहाँ पर नहीं कर रहे, बट यहाँ पर हम लोग इंडिविजुअल्स के बारे में बात कर रहे हैं। तो अगर मुझे किसी इंडियन कंपनी से डिविडेंड मिलता है तो फिर वो मेरे हाथ में टैक्सेबल होता है under the head income from other sources, right. उसके बाद आती है बात डीम्ड डिविडेंड की, ठीक है। उसके बाद आती है बात डीम्ड डिविडेंड की। तो पहले क्या होता था, पहले शेयर होल्डर्स के हाथ में तो डिविडेंड पर टैक्स लगता नहीं था। पहले एक चीज होती थी डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स, जो कि कंपनीज के ऊपर लगता था। तो जब भी कोई कंपनी डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करती थी तो उस कंपनी को डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन के समय एक डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स पे करना पड़ता था, राइट। तो कंपनीज ने सोचा यार डिविडेंड देंगे तो फिर टैक्स देना पड़ेगा, और डिविडेंड नहीं देंगे तो फिर जो हमारे शेयर होल्डर्स हैं वो परेशान हो जाएंगे कि डिविडेंड नहीं मिल रहा, तो फिर क्या करें। तो कंपनीज ने डिविडेंड को अवॉइड करने के पांच तरीके निकाले थे। कंपनीज ने डिविडेंड को अवॉइड करने के पांच तरीके निकाले थे। कैसे अवॉइड करने के, कैसे पांच तरीके निकाले थे वही हम लोग यहां पर समझने वाले हैं। तो लॉ मेकर्स कंपनी से भी ज्यादा चालाक निकले और लॉ मेकर्स ने कहा कि अगर तुम डिविडेंड को अवॉइड करने के लिए ये पांच तरीके निकालोगे तो हम उसको डीम्ड डिविडेंड का नाम देंगे। हम कहेंगे कि ये मान लिया जाएगा कि डिविडेंड ही दिया है, तो ये सारे काम नहीं करने होंगे। और डीम्ड डिविडेंड पर भी उसी तरह से टैक्सेबिलिटी होगी जिस तरह से डिविडेंड के ऊपर टैक्सेबिलिटी हो जाती है। आओ सर, सबसे पहला, सबसे following are included in the definition of dividend to the extent of accumulated profits of the to the extent of accumulated profits of the company. ठीक है, अब सुनना मेरी बात ध्यान से। इसका मतलब मैं अभी आपको बताऊंगा to the extent of accumulated profits of the company का क्या मतलब है। Any distribution entailing the release of company's assets. तो ये है section 2 subsection 22 clause A. Section 2 subsection 22 clause A आपसे कहता है कि अगर आपने अपने शेयर होल्डर्स को कुछ एसेट्स डिस्ट्रीब्यूट किए फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, तो जितना आपके पास अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है वहां तक हम मान लेंगे कि ये जो एसेट्स हैं ये आप डिविडेंड दे रहे हो, वहां तक इस एसेट के डिस्ट्रीब्यूशन को हम डीम्ड डिविडेंड मान लेंगे। ठीक है, दूसरा है, अभी एक एक करके इसके बारे में हम लोग डिटेल में भी बात करेंगे, डोंट वरी अबाउट इट। और वैसे भी ये पांचों के पांचों पॉइंट्स में से ये चार पॉइंट्स शुरू के 1 2 3 4, ये चार पॉइंट्स आपके ca फाइनल के लिए ज्यादा रेलेवेंट है, इंटरमीडिएट के लिए अब उतना रेलेवेंट नहीं है, इंटरमीडिएट के लिए ये वाला पॉइंट ज्यादा रेलेवेंट है। ठीक है, बट मैं पांचों आपको बताता हूं। देखो, Any distribution of debentures, debenture stock, deposit certificates and bonus to preference shareholders. ठीक है, तो अगर प्रेफरेंस शेयर होल्डर हो आप और आपको debentures, debenture stock, deposit certificate या कुछ भी बोनस मिल रहा है to the extent of accumulated profits, तो मान लिया जाएगा कि वो आपको डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है। फिर distribution on liquidation of the company, जब भी कंपनी की वाइंडिंग अप होती है, जब कंपनी को बंद किया जाता है, तो कंपनी के वाइंडिंग अप के समय जितने भी डिस्ट्रीब्यू-, जितने भी, अ, अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स थे, तो उस एक्सटेंट तक जो भी आपको डिस्ट्रीब्यूशन दिया जाएगा वो मान लिया जाएगा कि ये, अ, वो हो रहा है, क्या हो रहा है, ये, अ, डि-, डिविडेंड दिया जा रहा है। फिर डिस्ट्रीब्यूशन रिडक्शन ऑफ कैपिटल, अगर कंपनी अपना शेयर कर रही है, अगर कंपनी अपना शेयर कैपिटल रिड्यूस करती है तो भी मान लिया जाता है कि आपको डिविडेंड दिया जा रहा है। And last, any by way of a loan और advance by a closely held company, closely company का मतलब private limited company, to a shareholder holding substantial interest provided the loan should have been made in the ordinary course of business and money lending should not be substantial part of the company. इसका मतलब क्या हुआ, यही आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब मैं आपको बताता हूं कि अगर private limited company, private limited company share holder को, अपने शेयर होल्डर को लोन देती है और शेयर होल्डर का उस प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है, ठीक है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी किसी शेयर होल्डर को लोन देती है, शेयर होल्डर का उसका प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है, तो इस लोन को भी डीम्ड डिविडेंड मान लिया जाएगा। एक एक करके हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले 222A any distribution of assets, ठीक है, इसमें हम लोगों ने बात की थी कि अगर कंपनी अपने एसेट्स को डिस्ट्रीब्यूट करती है शेयर होल्डर्स में, तो to the extent of accumulated profits इस एसेट डिस्ट्रीब्यूशन को मान लिया जाता है कि ये कंपनी डिविडेंड दे रही है। ठीक है, अब देखो इसका कैसे होता है। देखो ये आपकी सपोज बैलेंस शीट है, ठीक है, कंपनी के पास 54 लाख रुपीस के एसेट्स हैं, ठीक है, और शेयर कैपिटल 30 लाख रुपए का है, बोनस शेयर्स 4 लाख रुपए के हैं और ये रिजर्व्स 20 लाख रुपए के हैं, लायबिलिटीज आपके पास 4 लाख रुपए की है। तो ये जो रिजर्व्स है यही तो अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स हैं, यही तो प्रॉफिट इकट्ठा करके रखा हुआ है कंपनी ने। अगर मान लो ये रिजर्व्स नहीं होते तो ये 20 लाख रुपए का प्रॉफिट कंपनी को डिस्ट्रीब्यूट करना होता। मतलब कहने का सिंपल मतलब ये हुआ कि अगर कंपनी ने शेयर होल्डर्स को प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट कर दिया होता तो ये रिजर्व्स कैसे बनते? रिजर्व होता क्या है? प्रॉफिट से ही तो बनाया जाता है, जो प्रॉफिट फालतू पड़ा रहता है उसी से तो रिजर्व बनता है, राइट। तो प्रॉफिट कमाया, शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया गया, शेयर होल्डर्स को जब डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया गया तो रिजर्व बना लिया गया, राइट। अब ये जब रिजर्व बन गया तो यही है आपका अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट। अब आपने एसेट्स बांटना शुरू कर दिया, अब कंपनी ने एसेट्स बांटना शुरू कर दिया और लॉ मेकर्स से कहा कि हम डिविडेंड थोड़ी दे रहे हैं, हम तो एसेट दे रहे हैं अपने शेयर होल्डर्स को। तो लॉ मेकर्स ने कहा कि हमारे मत्थे पे कोई बड़ा बड़ा लिखा है कि तो जितने लाख रुपए के, ये 20 लाख रुपए तक के एसेट्स हम मान लेंगे कि आपने डिविडेंड दिया है, ठीक। आओ देखो।
एसेट्स डिस्ट्रीब्यूट किए जिस market value of asset distributed was 26 lakh रुपए, तो डीम्ड डिविडेंड कितना मान लिया जाएगा? डीम्ड डिविडेंड आपका 24 लाख रुपए का मान लिया जाएगा। कैसे आया ये 24 लाख रुपए का? ये ऐसे आया आपका कि 20 लाख रुपए के रिजर्व थे, 20 लाख रुपए के रिजर्व थे, ठीक है। तो हम लोगों ने कितने लाख रुपए एसेट्स को डिस्ट्रीब्यूट किया? हमने 26 लाख को डिस्ट्रीब्यूट किया। एक्चुअली 20 लाख रुपए के रिजर्व से प्लस ये 4 लाख रुपए के बोनस शेयर्स थे, तो ये टोटल आ जाएगा आपका 24 लाख रुपए, ये हो जाएगा आपका टोटल अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स, ठीक है। अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स में आप दोनों चीजें देखते हो, रिजर्व्स भी देखते हो और ये बोनस शेयर्स जो होते हैं ये भी होता है। ये बोनस शेयर्स क्या है? फ्री में हुआ है ना, फ्री में दिया गया शेयर होल्डर्स को, तो इससे बढ़िया डिविडेंड दे देते हैं, डिविडेंड। तो ये वाली बात हो जाती है कि टोटल हम लोग देखें तो 4 लाख प्लस 20 लाख रुपए, ये टोटल मिला के आपके अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स आ जाते हैं, ठीक है। ये टोटल मिला के अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स आ जाते हैं, राइट। अब मार्केट वैल्यू छब्बीस छब्बीस लाख रुपए के आपने एसेट्स बेचे, 26 लाख में से 24 तक को हम ये डीम्ड डिविडेंड है क्योंकि आपने अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स बेचे। ऑफ कोर्स बुक वैल्यू से कोई मतलब नहीं होगा क्योंकि बुक वैल्यू का क्या ही काम, ठीक है। अगर आप अपने शेयर होल्डर्स को 26 लाख रुपए की मार्केट वैल्यू के एसेट्स बेच रहे हो तो आप एक तरह से उनको 26 लाख रुपए की वैल्यू प्रोवाइड कर रहे हो ना, राइट। और इसमें से 24 लाख के तो आपके पास अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स थे, तो कायदे से तो ये अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स आप लोगों को डिविडेंड के फॉर्म में दे देने चाहिए थे, लेकिन आपने नहीं दिए। तो हम मानेंगे कि ये जो 26 लाख की मार्केट वैल्यू के आपने एसेट्स डिस्ट्रीब्यूट किए उसमें से 24 लाख रुपए डीम्ड डिविडेंड है। अब इसकी टैक्सेबिलिटी वगैरह कैसे लगती है ये हमारे सिलेबस में नहीं है, ये CA फाइनल के सिलेबस में है, ठीक है। तो इसमें और ज्यादा परेशान होने की आप लोगों को भी जरूरत नहीं है। देखो तो डिविडेंड मानेंगे, हमें बुक से मतलब नहीं है, ठीक है, हमें बुक वैल्यू से कोई मतलब ही नहीं है। हमें सिंपली ये देखना है कि जो भी हमारे एसेट्स की मार्केट वैल्यू बिक रही है उसमें से to the extent of accumulated profits कितना है। तो अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स हमारे पास 24 लाख के हैं, तो अब ये 18 लाख की मार्केट वैल्यू के एसेट्स बिक रहे हैं तो पूरी 18 लाख की मार्केट वैल्यू आपकी डिविडेंड हो जाएगी। 30 लाख तो लाख आपका डिविडेंड हो जाएगा, 20 लाख तो लाख आपका डिविडेंड हो जाएगा, 10 लाख तो 10 लाख आपका डिविडेंड हो जाएगा, एज सिंपल एज दैट। ठीक है, उसके बाद सेक्शन 22B ये आ जाता है आपका distribution of debentures, deposit certificates वगैरह। तो if any domestic company distributes debentures, debenture stock, debentures, deposit certificates to any share holder और बोनस टू प्रेफरेंस शेयर होल्डर, ठीक है। तो ये वाली जो चीजें हैं डिबेंचर्स, डिबेंचर स्टॉक और डिपॉजिट सर्टिफिकेट, ये किसी शेयर होल्डर को दे या बोनस शेयर दे होल्डर को, then will be treated as deemed dividend to the extent of accumulated profits, capitalized or not. Capitalized or not यहां पर क्यों लिखा हुआ है? इसलिए कि जो आपके बोनस शेयर्स है ना, उसको बोला गया है कि आपने बेसिकली क्या किया है, अपने accumulated profits को ही तो कैपिटलाइज किया है। जब कंपनी के पास बहुत ज्यादा रिजर्व्स हो जाते हैं पर उसको वो कैपिटल में कन्वर्ट करना चाहती है, तभी तो कंपनी बोनस शेयर्स इशू करती है। तो जो भी रिजर्व्स हैं उनको आपने शेयर कैपिटल में ट्रांसफर कर दिया, तो that is basically capitalization of profits. Bonus shares में आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है। तो अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स और नॉट, तो कैपिटलाइज वाले को भी कंसिडर किया जाता है company and taxable of share holders. देखो ध्यान देना, डिबेंचर स्टॉक डिपॉजिट सर्टिफिकेट देना चाहिए किसी भी शेयर होल्डर को और बोनस शेयर होल्डर को। अब suppose following is the balance sheet, यहां पर अगर देखो एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स कितने हैं, लाख के ये हो गए और के bonus share, same balance sheet है। अब देखो अगर कंपनी 18 लाख रुपए के डिबेंचर्स दे देती है तो फिर इसको डीम्ड डिविडेंड माना जाएगा। क्यों? क्योंकि 24 लाख के प्रॉफिट्स में से 18 लाख रुपए के डिबेंचर्स इशू कर दिए गए, राइट। नेक्स्ट, उसके बाद 222C distribution of assets on liquidation. Exactly वही चीज है कि अगर आप एसेट्स को, अ, डिस्ट्रीब्यूट करते हो at the time of liquidation, तो to the extent of accumulated profits whether capitalized और not, those that distribution of assets will be deemed as dividend. ठीक, next reduction in share capital. So if any domestic company reduces its share capital and distributes assets to shareholder, then it will be treated as deemed dividend to the extent of profit of the company and taxable in the hands of shareholder. Same चीज है, मैं आपसे फिर से कह रहा हूं, ये 222 A B C D आपके CA Intermediate के एग्जाम्स के लिए उतने रेलेवेंट नहीं होते हैं जितने ये फाइनल के लिए। इंटरमीडिएट के एग्जाम के लिए ये चीज रेलेवेंट है 222E। ठीक है, अब 222E क्या कहता है, एक एग्जाम्पल लेते हैं। ठीक है, क्लोजली हेल्ड कंपनी मत का मतलब होता है प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जिसमें पब्लिक का पैसा नहीं लगा हुआ है। ठीक है, तो अब देखो यहां पर मैंने एग्जांपल आपको क्या दिया हुआ है कि शुचिता प्रकाशन प्राइवेट लिमिटेड एक क्लोजली हेल्ड कंपनी है और मैं उसका एक शेयर होल्डर हूं। मेरे, मेरी 10% से ज्यादा इक्विटी शुचिता प्रकाशन में है। ठीक है, मेरे पास शुचिता प्रकाशन के 10% से ज्यादा शेयर्स है। Now, if Shuchita Prakashan gives an amount as loan to me, then this loan will be treated as deemed dividend to the extent of accumulated profits. तो अब मैं शेयर होल्डर हूं, मेरा सब्सटैंशियल इंटरेस्ट हो गया शुचिता प्रकाशन में। तो अब, अब अगर शुचिता प्रकाशन मेरे को लोन देती है तो इसको हम लोग डीम्ड डिविडेंड मान लेंगे। Suppose Shuchita Prakashan doesn't give a direct loan to me, मेरे को डायरेक्टली लोन नहीं दिया, but gives a loan to some concern, किसी ऑर्गेनाइजेशन को लोन दिया, चाहे वो कंपनी हो, चाहे फर्म हो, चाहे एचयूएफ हो, एओपी, बीओआई हो, जहां पर मेरा सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है। जहां मेरा सब्सटैंशियल इंटरेस्ट का मतलब 20% और मोर शेयर होल्डिंग या प्रॉफिट शेयरिंग। तो in this case also it shall be deemed that Shuchita Prakashan has distributed me the dividend to the extent of its accumulated profit.
ठीक है, मेरे पास अगर ऑर्गेनाइजेशन के 10% से ज्यादा शेयर्स हैं तो ऑर्गेनाइजेशन अगर मेरे को लोन दे रही है तब इसको डिविडेंड मान लिया जाएगा। मैंने कहा कि ठीक है यार, मेरे को लोन मत दो, अननेसेसरी डिविडेंड माना जाएगा। एक और कंपनी है जिसमें मेरा सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है, सब्सटैंशियल इंटरेस्ट का मतलब 20% से ज्यादा शेयर होल्डिंग या 20% से ज्यादा प्रॉफिट शेयरिंग, राइट। तो मैंने शुचिता प्रकाशन से कहा कि आप इस ऑर्गेनाइजेशन को लोन दे दो, ठीक है, मेरा सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है उसमें, मेरे कहने पर शुचिता प्रकाशन ने उसको लोन दे दिया, तो अभी भी माना जाएगा कि शुचिता प्रकाशन ने मुझे लोन दिया और it will again be treated as deemed dividend to the extent of accumulated profits whether capitalised और नॉट। और तीसरा केस है, suppose I ask Shuchita Prakashan to give some loan और एडवांस टू सम अदर पर्सन, मैं किसी और पर्सन को देता हूं ऑन my बिहाफ, अपने बिहाफ पर देता हूं या मेरे ही बेनिफिट के लिए देता हूं, दिलवाता हूं मैं, ठीक है, कि यार तो एक काम करो मुझे मत दो, उस बंदे को दे दो, ठीक है। तो यहां पर लॉ मेकर्स ने सब कुछ कवर कर लिया इस वाले पॉइंट पे। अगर कंपनी डायरेक्टली मुझे लोन दे रही है तो डिविडेंड, अगर कंपनी किसी एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को लोन दे रही है जिसमें मेरा सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है तो मुझे डिविडेंड, या अब अगर कंपनी किसी भी और बंदे को लोन दे रही है मेरे कहने पर, जो कि लोन मेरे बेनिफिट के लिए है, मेरे बिहाफ पर उसको दे रही है पर वो है मेरे बेनिफिट के लिए, तो भी मान लिया जाएगा कि कंपनी ने मुझे डीम्ड डिविडेंड दिया है, ठीक है। तो ये है, देखो ये रही क्लोजली हेल्ड कंपनी, ये रहा शेयर होल्डर। अब अगर क्लोजली हेल्ड कंपनी ने मुझे लोन या एडवांस दिया, मेरे पास कंपनी के 10% या ज्यादा इक्विटी शेयर्स है, राइट, तो फिर इसको डीम्ड डिविडेंड माना जाएगा। एक ये कंसर्न है जिसमें मेरा सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है, 20% या ज्यादा की शेयर होल्डिंग है, और अगर ये कंपनी इसको लोन या एडवांस देती है तो मान लिया जाएगा कि कंपनी ने मुझे ही दिया है, तो इसको डीम्ड डिविडेंड मान लिया जाएगा। अब अगर ये कोई तीसरा पर्सन है जो, जो, जो जिसके, अ, जिसको मैं लोन दिलवा रहा हूं अपने बेनिफिट के लिए, ठीक है, अपने बेनिफिट के लिए, और कंपनी इसको लोन दे रही है, तो फिर मान लिया जाएगा कि कंपनी ने मुझे ही लोन दिया है। ये चार्ट भी आपको आपके नोट्स में मिल जाएगा, right. Notes, if the loan is repaid और the company charges market rate of interest, then also loan is treated as deemed dividend. तो अगर मैंने लोन वापस दे दिया या कंपनी ने उस लोन पर मुझसे market rate of interest charge किया, तब भी उसको डीम्ड डिविडेंड ही माना जाएगा। If company is engaged in money lending business and loan is given in ordinary course of business, then it is not treated as deemed dividend. अब अगर शुचिता प्रकाशन का काम ही है, फाइनेंशियल कंपनी है, वो पैसा डिपॉजिट करती है और लोन वगैरह देती है, और उस केस में उसने मुझे लोन लिया, तब इसको डीम्ड डिविडेंड नहीं माना जाएगा। If any advance is given for business purposes, trade advance, then it is not treated as deemed dividend. तो अगर मेरे को कोई लोन दिया गया बिजनेस पर्पस के लिए तो उसको भी डीम्ड डिविडेंड नहीं माना जाएगा। If loan was treated as deemed dividend and after some time if such loan is set off against actual dividend, then set off is not treated as dividend. <coughs> मतलब क्या हुआ कि कंपनी ने मेरे को लोन दे दिया।
एक लाख रुपए का लोन दे दिया, ठीक है, अब एक लाख रुपए के लोन को डीम्ड डिविडेंड मान लिया मैंने, उस पर टैक्स भी पे कर दिया। अब आगे चलकर company suppose to give me two lakh rupees as dividend, आगे चलकर सपोज द कंपनी, मान लो कि company is suppose to give me two lakh rupees as dividend, पर कंपनी कहती है यार एक लाख तुमको लोन दिया था उसको डिविडेंड के फॉर्म में मान ही लिया गया था, तो अब तुमको एक ही लाख रुपए दे देते हैं। तो ये जो इनिशियल लोन था ये एक्चुअल डिविडेंड वैल्यू के साथ सेट ऑफ कर दिया और अब कंपनी ने मेरे को सिर्फ एक ही लाख रुपए का दिया, ठीक है। तो अब ये जो एक लाख का सेट ऑफ हुआ इसको दोबारा से डिविडेंड मानकर टैक्सेबल नहीं करेंगे, ठीक है। ऑलराइट, चलो आ जाओ क्वेश्चन नंबर थर्टीन। इससे पहले वाले सारे क्वेश्चंस आप लोग कर लीजिएगा, लेकिन क्लास के बाद। आईसीएआई स्टडी मटेरियल का इलस्ट्रेशन नंबर वन है, मई इलेवन में फाइव मार्क्स का भी आया था, नवंबर सोलह में भी चार नंबर का क्वेश्चन आया था। Let's look at this question, देखते हैं क्या है ये। तो Rahul, a resident Indian holding twenty-eight percent of equity shares in a company, took a loan of five lakh rupees from the same company. ठीक है, ये रेजिडेंट इंडियन है, एक कंपनी में इसकी ट्वेंटी एट परसेंट की इक्विटी है और उसे पांच लाख रुपए का लोन ले लेता है। On the date of granting the loan, the company had accumulated profit of चार लाख रुपए। ठीक है, तो अभी इतना पढ़ के समझ में आ रहा है कि चार लाख रुपए तक आपका डीम्ड डिविडेंड मान लिया जाएगा। आगे देखते हैं, the company is engaged in some manufacturing activity. तो ये बात एकदम तय हो गई कि मनी लेंडिंग बिजनेस में तो ये कंपनी नहीं है। Is the amount of loan taxable as deemed dividend and uh, if the company is a company in which public are substantially interested? नहीं। If the company is a company in which public are substantially interested, तब ये amount of loan taxable नहीं होगा। क्यों? क्योंकि two twenty-two E private limited companies के लिए लगता है। तो if it is a company in which public are substantially interested, public are substantially interested का मतलब हो गया कि ये पब्लिक कंपनी है, ठीक है। क्लोजली हेल्ड कंपनी वो होती है जिसमें public are not substantially interested, ठीक है। तो यहां पर ये हो गया। तो देखो, any payment by a company other than a company in which the public are substantially interested. देखो, any payment by a company other than a company in which the public are substantially interested of any sum by way of advance or loan to an equity shareholder, being a person who is a beneficial owner of shares holding not less than ten percent of the voting power, is deemed as dividend under section two twenty-two E to the extent the company possesses accumulated profits. लेकिन the provisions of section two twenty-two T, uh, two twenty-two E, however, will not apply where the loan is given by a company in which the public are substantially interested. In such a case, the loan would not be taxable as deemed dividend. दूसरा question, what would be your answer if the lending company uh, is a private limited company, that is, which is not a company in which the public are substantially interested? हाँ, तब तो ये लोन टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। To the extent of four lakh rupees, to the extent of accumulated profits, uh, taxable हो जाता है एज डीम्ड डिविडेंड, तो चार लाख रुपए जितना uh, वो हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक। तो देखो, however, if the loan is taken from a private company.
That is a company in which the public are not substantially interested, which is a manufacturing company and not a company where lending of money is substantial part of the business of the company, then the provisions of section 222E would be attracted since Rahul holds more than 10% of the equity shares in the company. The amount chargeable as deemed dividend cannot, however, exceed the accumulated profits held by the company on the date of giving the loan. Therefore, the amount taxable as deemed dividend would be limited to the accumulated profit, that is 4 lakh rupees, and not the amount of loan, which is 5 lakh rupees. ठीक है, तो ये जो मैंने आपको सॉल्यूशंस इतने सारे लिख लिख कर दिए हुए हैं, इसका पर्पस यही है कि आप प्लीज इनको गो थ्रू करिएगा, जिससे आपको पता चले कि आपको एग्जाम में आंसर को लिखना कैसे है। लीगैलिटी आपकी भाषा में झलकनी चाहिए, राइट। सिर्फ अपने वर्ड्स में लिखने का मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी लिख दोगे, ये सारे वर्ड्स मेंशन होने चाहिए। In which public are substantially interested, you just can not write private limited company. ठीक है, I know many teachers will disagree with me, many of you will disagree with me on this, लेकिन फैक्ट यही है। फिर बाद में आप लोग परेशान होते हो कि मेरे को मार्क्स क्यों नहीं मिल रहे। ठीक है, तो जब भी आपको ऐसे थ्योरेटिकल आंसर लिखना होता है तो you have to make sure कि आपकी भाषा में लीगैलिटी झलक कर आए। इंस्टीट्यूट को देखना है a company other than a company in which public other than a company in which public are substantially interested, इसमें आप सिर्फ प्राइवेट लिमिटेड कंपनी नहीं लिख सकते। ठीक है, तो these kind of words जो है, जैसे जैसे आप ये पढ़ते रहोगे उस तरह से आपको समझ में आएगा। अब जैसे ये however the amount can not exceed the amount of deemed dividend can not exceed the accumulated profits held by the company on the date of distribution, on the date of disbursement of loan. तो ये सारी लीगल, लीगल सेंटेंसेस हैं जो आपको लिखने हैं, वर्ड टू वर्ड रटना नहीं है, लेकिन ये, ये वर्ड्स आपको लिखने पड़ेंगे। ठीक, आओ सर, अब हम लोग बात करते हैं कि अगर म्यूचुअल फंड की यूनिट्स है मेरे पास और वहां से अगर मेरे को डिविडेंड या कोई इनकम आती है तो उसकी टैक्सेबिलिटी कैसे होती है। ठीक है, तो मैंने म्यूचुअल फंड में पैसा लगा हुआ है, लगाया हुआ है, म्यूचुअल फंड से जो भी मेरे को इनकम आएगी या म्यूचुअल फंड से जो भी मेरे को डिविडेंड मिलेगा उसकी टैक्सेबिलिटी कैसे होगी। तो इट्स वेरी सिंपल। देखो, in the hands of share holders या यूनिट होल्डर्स, मैं तो यूनिट होल्डर हूं, मेरे पास सपोज यूटीआई निफ्टी 50 की यूनिट्स हैं। ठीक है, तो अब मैं तो यूनिट होल्डर हो गया। अब क्या हुआ, रेट क्या है, it is tax at normal rates of tax, तो कोई भी अलग से रेट नहीं लगेगा, जो मेरा नॉर्मल स्लैब रेट है उसी स्लैब रेट पर टैक्स किया जाएगा। डिडक्शंस अलाउड, कौन कौन से डिडक्शंस अलाउड है, interest expense incurred in earning income by way of deemed dividend या income from units of mutual fund is allowed, लेकिन मैक्सिमम परमिसिबल डिडक्शन क्या है, 20% of grossed up value, 20% of grossed up value. अब ये ग्रॉस्ड अप वैल्यू कहां से आती है इसके बारे में भी अभी हम डिस्कस करते हैं। तो ये ग्रॉसिंग अप क्या होता है, सॉरी, ग्रॉसिंग अप क्या होता है उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो बेसिकली व्हाट हैपेंस इज कि जब म्यूचुअल फंड से इनकम होती है, सपोज म्यूचुअल फंड से सौ रुपए की इनकम हुई, ठीक है, तो म्यूचुअल फंड वाले उसमें टीडीएस काट लेते हैं, म्यूचुअल फंड वाले उसमें टीडीएस काट लेते हैं और दस रुपए काट के दस परसेंट का टीडीएस काटते हैं और नब्बे रुपए हमें देते हैं, ठीक है। म्यूचुअल फंड वाले दस परसेंट का टीडीएस काट लेते हैं और नब्बे रुपए हमें देते हैं। अब यहां पर क्या लिखा हुआ है, maximum permissible deduction is twenty percent of grossed up value. मैं सपोज कह रहा हूं कि इस सौ रुपए का, इस सौ रुपए का डिविडेंड या इनकम अर्न करने के लिए मेरा इंटरेस्ट एक्सपेंस मेरा लगा सपोज चालीस रुपए का, मेरा इंटरेस्ट एक्सपेंस लगा सपोज चालीस रुपए का। अब देखो सौ रुपए में से दस परसेंट का टीडीएस कट गया, सौ रुपए में से दस परसेंट का टीडीएस कट गया और मिला कितना, मिला नब्बे रुपए, मिला नब्बे रुपए, राइट। अब सरकार ने क्या कहा कि आपको पूरे के पूरे चालीस रुपए का डिडक्शन नहीं मिलेगा, आपको डिडक्शन मिलेगा only twenty percent of the grossed up amount, only twenty percent of the grossed up amount, मतलब सौ रुपए का ट्वेंटी परसेंट, यानी आपको रिडक्शन चालीस का नहीं, आपको रिडक्शन बीस का मिलेगा और ये अस्सी रुपए पर आपको टैक्स देना होगा। तो ग्रॉसिंग अप क्या कहते हैं, ये जो नब्बे रुपए आपको मिला this is known as net income जो आपको रिसीव हुई, ये आपकी ग्रॉस इनकम थी। ग्रॉस इनकम में से दस परसेंट का टीडीएस काटा गया और उसके बाद जो पैसा आपको मिला this is the net income, this is the net income that you have received. अब इस नेट इनकम पर टैक्स लगेगा एट नॉर्मल रेट्स और इसमें से आपको डिडक्शन अलाउ होगा किसका, आपको इंटरेस्ट एक्सपेंस जो भी आपने इनकर किया उसका डिडक्शन अलाउ होगा, लेकिन इंटरेस्ट एक्सपेंस का डिडक्शन आपको अलाउ होगा only up to twenty percent of the grossed up value. तो पहले तो नब्बे को ग्रॉस अप करके सौ करना पड़ेगा, ठीक है, नब्बे को ग्रॉस अप करके सौ कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बता दूंगा अभी, और फिर इसका बीस परसेंट यानी बीस रुपए माइनस होगा और अस्सी रुपए का आपको मिल जाएगा। बट हाँ, अगर इंटरेस्ट एक्सपेंस इनकर ही पंद्रह रुपए होता तो यहां पर बीस रुपए नहीं, यहां पर पंद्रह रुपए माइनस कर दिया जाता, ठीक है। आओ देखते हैं ग्रॉसिंग अप के कॉन्सेप्ट को, मैंने यहां पर आप लोगों को दिया हुआ है कायदे से। देखो, the income of dividend या units of mutual funds is subject to TDS under section 194, 194K at the rate of 10% and hence this income needs to be grossed up before including in the total income, right? तो टोटल इनकम आपकी सौ रुपए मानी जाएगी, इवन दो आपको मिला नब्बे रुपए, पर आपको सौ रुपए माना, पर सौ रुपए माना जाएगा। अब आप बोलोगे सर ये तो नाइंसाफी है, ठीक है, सौ रुपए की हमारी इनकम है, दस परसेंट का टीडीएस कट गया, मतलब दस परसेंट का टैक्स कट गया, हमारी इनकम एक्चुअली हमारे हाथ में तो नब्बे रुपए आई, पर आप कह रहे हो कि टोटल इनकम में जब आप इंक्लूड करोगे तो सौ रुपए मान के इंक्लूड करोगे, ये तो नाइंसाफी है। नहीं, नाइंसाफी क्यों नहीं है, क्योंकि जब आप इस सौ रुपए पर टैक्स कैलकुलेट करोगे ना, जो भी आपको टैक्स कैलकुलेट करना है अपना नॉर्मल स्लैब रेट से, तो तीस परसेंट का आपने सपोज टैक्स कैलकुलेट किया, तो ये तीस रुपए अब आपको नहीं देना पड़ेगा, क्योंकि दस रुपए म्यूचुअल फंड वाले आपका टीडीएस काट के ऑलरेडी जमा कर चुके थे सरकार को, तो अब आपको म्यूचुअल फंड की इनकम पर सिर्फ बीस रुपए का टैक्स देना होगा। ठीक है, I repeat this, mutual fund से सपोज आपको 100 रुपए की इनकम हुई, राइट, इसमें से 10% का आपका टीडीएस कट गया, आपकी जेब में आए कितने, 90 रुपए। अब 90 रुपए पर जब आप टैक्स कैलकुलेट करोगे तो 90 रुपए पर नहीं करोगे, आप पूरा 100 रुपए पर ही टैक्स कैलकुलेट करोगे। तो 100 रुपए पर आया सपोज 30 रुपया, नाउ 10 रुपया तो ऑलरेडी टीडीएस आपका कट चुका है, तो अब आपको एडिशनली सिर्फ 20 रुपया जमा करना होगा, आपको पूरा का पूरा 30 रुपया जमा नहीं करना होगा। तो जो भी टीडीएस कटता है उसका क्रेडिट आपको मिल जाता है, और इसके बारे में हम लोग टीडीएस वाले चैप्टर में बात करेंगे। ठीक है, for example, if you are supposed to receive say 10 lakh rupees as dividend from a company, the company will deduct 10% tax at source on it and will give you only 9 lakh rupees. In this case, the dividend income which is not to, which is to be included in your total income will be 10 lakh rupees. That is the gross value and not 9 lakh rupees. That is the net value. Also, the interest expense of 20% will be taken off the gross value, that is 10 lakh rupees, and not the net value, that is 9 lakh rupees. तो जो इंटरेस्ट इनकम निकाली जाएगी वो भी ग्रॉस अप वैल्यू पर निकाली जाएगी। So maximum interest expense allowed under the dividend income will be 10 lakh का 20%, that is 2 लाख रुपए। ठीक है, अब ग्रॉसिंग आपका फॉर्मूला क्या है, नेट डिविडेंड जितना भी नेट इनकम जितनी भी आपको मिली into 100 upon 100 minus the rate of TDS that is 10, तो यहां पर आ जाता है 90। ठीक है, अभी बड़ा सिंपल है, मैं आपको बताता हूं <clears throat> मैं आपको बताता हूं बहुत सिंपल सा। सपोज आपको, सपोज आपको 8 लाख रुपए की नेट डिविडेंड मिला है, ठीक है, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनते रहना, ये फॉर्मूला रटने की कोई जरूरत नहीं मिलेगी, पड़ेगी। ठीक है, हमें पता है कि डिविडेंड इनकम पर 10% का टीडीएस काटा जाता है, मतलब अगर 100 रुपए की मेरी इनकम होगी, मेरी इनकम ग्रॉस वैल्यू मेरी 100 होगी, तो 10% का टीडीएस कटेगा और मेरे पास आएगा कितना, 90। ठीक है, तो नेट वैल्यू जब 90 होगी, नेट वैल्यू जब 90 होगी तो मतलब ग्रॉस वैल्यू वुड बी 100 रुपए, कॉमन सेंस। ठीक है, अगर 100 रुपए का इनकम मिलेगा, 10% का आपका टीडीएस है, तो 100 रुपए के डिविडेंड पर 10% टीडीएस कटा, 90 रुपए मुझे मिला। तो 90 रुपए की नेट वैल्यू अगर है तो मतलब 100 रुपए की ग्रॉस वैल्यू है। अब सपोज आपको 8 लाख रुपए का डिविडेंड मिल रहा है नेट में, सपोज आपको 8 लाख रुपए का डिविडेंड मिल रहा है नेट में, तो फिर उसकी ग्रॉस वैल्यू क्या होगी? इट्स सिंपल, 8 लाख पे ग्रॉस वैल्यू क्या होगी, तो 8 लाख इंटू 100 अपॉन 90, बात खत्म। यूनिटरी मेथड, एकदम plain and simple unitary method जो हम लोगों ने अभी कैपिटल गेन्स में भी देखा, जो हम लोग ca फाउंडेशन में मैथ्स में भी पढ़ते थे। ठीक है, तो ये plain and simple unitary method हो गया। वही बात है, net dividend into 100 divided by 90, that's it. ठीक है, तो ये तो हुआ in the hands of share holders या यूनिट होल्डर्स। ठीक है, अब देखो in the hands of company या म्यूचुअल फंड्स ये किस तरह से टैक्स होगा। तो द कंपनी और the mutual funds is not liable to pay tax on distributed profits under section 115O या 115R। ये 115O या 115R जो मैं बता रहा हूं, ये वही डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स है जो पहले पे किया जाता था, लेकिन पिछले 2-3 साल से इसको शेयर होल्डर्स के हाथ में टैक्स किया जाने लग गया, तो अब कंपनी से टैक्स लेना बंद कर दिया, म्यूचुअल फंड से टैक्स लेना बंद कर दिया, सिंपल।
The company or the mutual fund is liable to deduct tax at source at 10% under section 194 और 194K. तो टीडीएस काटना होता है 10% से और इसके अलावा और कुछ नहीं करना होता है। <clears throat> However, if the following conditions are satisfied, there is no need to deduct tax at source by the company under section 194 on distribution of dividend. लेकिन अगर ये कंडीशन सेटिस्फाइड है तो डिविडेंड काटने की कोई जरूरत नहीं है। कौन कौन सी? Shareholder is an individual, dividend is paid by the company in any mode other than cash, and the aggregate dividend paid or payable by the company to the shareholder in the financial year is less than or equal to 5000 rupees. तो अगर मुझे साल भर में 5000 से कम रुपए का डिविडेंड मिलता है तो फिर कंपनी मेरा टीडीएस नहीं काटेगी, राइट। तो किसी से मेरे को 200 रुपए का डिविडेंड मिलता है, किसी से मेरे को 400 रुपए का डिविडेंड मिलता है, किसी से मेरे को 500 रुपए का डिविडेंड मिलता है, तो किसी भी एक पर्टिकुलर कंपनी से अगर मुझे 5000 से कम का डिविडेंड मिल रहा है तो वो कंपनियाँ मेरा टीडीएस नहीं काटेंगी और जो ग्रॉस वैल्यू है वही ग्रॉस वैल्यू मेरे अकाउंट में आ जाएगी। लेकिन हाँ, उस ग्रॉस वैल्यू का मुझे अपनी इनकम में इंक्लूड करके उस पर अपने आप से टैक्स जरूर पे करना पड़ेगा। इट्स जस्ट कि टीडीएस काटने की कोई जरूरत नहीं होगी, राइट। तो तीन कंडीशंस क्या हुई? पहला, मैं इंडिविजुअल हूं। दूसरा, ये जो एग्रीगेट वैल्यू है ये, अ, 5000 या उससे कम होनी चाहिए। और तीसरा ये हो गया कि ये, अ, it should be paid in a mode other than cash, in any electronic mode other than cash होना चाहिए। पानी पी लेता हूं मैं, ठीक है सर, ये हो गया। Similarly, the mutual fund is not liable to deduct tax at source if the aggregate income payable by the person responsible for paying to the unit holder is less than equal to 5000 rupees. So अगर म्यूचुअल फंड से मेरे को डिविडेंड या इनकम कुछ भी आती है, इंटरेस्ट या कुछ भी आता है, 5000 से कम है, तो म्यूचुअल फंड वालों को भी मेरा टीडीएस काटने की कोई आवश्यकता नहीं है। आइए सर, सवालों का सिलसिला शुरू किया जाए। क्वेश्चन नंबर 16 पर आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 और 15 आप लोग बाद में कर लीजिएगा अपने आप से, पहले हम क्वेश्चन 16 करने जा रहे हैं। देखो, Mister X, a resident individual aged 45 years, gives the following information pertaining to the assessment year 23-24. Business income आई है 15 लाख रुपए की, dividend from shares of Indian company, ये नेट फिगर है, तो ग्रॉस फिगर कितनी होगी? 9 लाख रुपए की नेट फिगर है, तो ग्रॉस फिगर कितनी होगी? 10 लाख होगी, ठीक है। Interest expenses incurred on making investment in shares 2.5 lakh रुपए। Long term capital gains on sale of building, तो ये 18,60,000 रुपए। Determine the amount of total income and tax liability for the assessment year 23-24. तो अभी आपको टोटल इनकम भी निकालनी है और आपको टैक्स लायबिलिटी भी निकालनी हो जाएगी, ठीक है। आ जाओ फिर फटाफट से देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग टोटल इनकम निकालें। सबसे पहले टोटल इनकम निकालें तो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी से तो कुछ नहीं है, सॉरी इनकम फ्रॉम सैलरीज कुछ नहीं है, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी कुछ नहीं है, कैपिटल गेन इनकम है, ऐसे सीक्वेंशियली चलना चाहिए, राइट। तो इनकम सबसे पहला इनकम फ्रॉम सैलरीज, उसके बाद इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी कुछ नहीं, उसके बाद तीसरा बिजनेस इनकम पीजीबीपी, तो पीजीबीपी तो है, कैपिटल गेन्स बाद में आता है ना, फोर्थ हेड है, तो थर्ड हेड इज पीजीबीपी। तो पीजीबीपी आपकी इनकम आ गई 15 लाख रुपए की, तो बिजनेस इनकम आई आपकी पंद्रह लाख रुपए की बिजनेस इनकम आ गई। उसके बाद dividend from shares of Indian company net, ये आईएफओएस है। फिर इंटरेस्ट एक्सपेंसेस, ये तो लेस होगा बाद में, और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, ये कैपिटल गेन आपका आ गया अट्ठारह लाख साठ हजार रुपए का, ठीक है, ये आ गया आपका अट्ठारह लाख साठ हजार रुपए, अट्ठारह लाख साठ हजार रुपए। अब देखो आप ये कर लो आईएफओएस में, तो आईएफओएस में दस लाख रुपए की आप ग्रॉस अप वैल्यू यहां पर लोगे, तो income from other sources में dividend from shares of Indian company nine lakh into hundred divided by ninety, ये कितना आएगा, दस लाख रुपए आएगा, ठीक। उसके बाद इसमें से आप इंटरेस्ट एक्सपेंस माइनस करोगे ढाई लाख का, लेकिन interest expense has to be restricted to twenty percent of the gross value, तो दो लाख ही माइनस किया जा सकता है। तो less interest expenses incurred for making investment in shares, ढाई लाख वैसे तो है, but this is subject to maximum of twenty percent of ten lakh rupees, तो दो लाख रुपए माइनस होगा, ठीक है, और आठ लाख रुपए यहां पर income from other sources में आकर जुड़ेगी, ठीक है। तो कैलकुलेटर देवता को बुलाया जाए, ये आ गए कैलकुलेटर देवता। तो देखो पंद्रह लाख प्लस अठारह लाख साठ हजार प्लस आठ लाख, अरे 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 आठ लाख <clears throat> कितना होता है ये, इकतालीस लाख साठ हजार रुपए हो जाता है, इकतालीस लाख साठ हजार रुपए ये हो जाता है। अब आपको टैक्स लाइबिलिटी निकालनी है, तो टैक्स लाइबिलिटी आप सबसे पहले कैपिटल गेन्स की निकालो, because long term capital gains are taxed at twenty percent. उसके बाद जो भी कुछ होगा उसमें फिर आप बेसिक स्लैब रेट वो वाला बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट और ये सारी चीजें करके निकालोगे। तो सबसे पहले twenty percent long term capital gains में आप ट्वेंटी परसेंट करोगे। हमने कैपिटल गेन्स में डिस्कस किया था उसकी टैक्सेबिलिटी डिस्कस करते समय कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स ट्वेंटी परसेंट से होते हैं, ठीक है। लेकिन अगर मान लो आपके पास कुछ ऐसा है कि बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट ढाई लाख की है, सारी की सारी इनकम आपकी ढाई लाख से कम है, तो कैपिटल गेन को आप ऊपर से ऊपर से भर सकते हो, राइट, कि बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट आपकी कवर हो जाए और उसके ऊपर कैपिटल गेन्स को देना है। लेकिन यहां पर तो बहुत सारी इनकम है आपकी, ठीक है। कैपिटल गेन कितना है, कैपिटल गेन अठारह लाख साठ हजार रुपए, तो उसके बाद पंद्रह लाख प्लस ये आठ लाख, बहुत आराम से बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट को भर देंगे ये लोग, राइट। तो अठारह लाख साठ हजार पर आप लोग अलग से टैक्स लोगे यहां पर, ठीक है। तो अ, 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 हाँ, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स बीस परसेंट ये आएगा, बीस परसेंट ऑफ अठारह लाख साठ हजार, बीस परसेंट ऑफ अठारह लाख साठ हजार रुपए। अरे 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 अठारह लाख साठ हजार रुपए का बीस परसेंट कितना आता है, three lakh seventy two thousand ये आ जाता, थ्री लाख सेवेंटी टू ठीक है, ये आ गया थ्री लाख सेवेंटी टू थाउजेंड। अब टोटल इनकम कितनी थी, फोर्टी वन सिक्सटी। फोर्टी वन सिक्सटी में से अठारह साठ माइनस कर दो, फोर्टी वन सिक्सटी में से अठारह साठ माइनस कर दो तो ये आता है आपका ट्वेंटी थ्री लाख रुपीस। अब ट्वेंटी थ्री लाख रुपीस पर आप वो लगाओगे कि ढाई लाख तक नील, फिर ढाई से पांच, अ, फाइव परसेंट, फिर पांच से दस, बीस परसेंट, फिर दस के ऊपर जितना भी आएगा ये, अ, दस के ऊपर, अ, तेरह लाख, तेरह लाख तक आपका थर्टी परसेंट लगेगा। तो देखो ट्वेंटी थ्री लाख आ गया, तो फर्स्ट टू लाख फिफ्टी थाउजेंड पर नील, उसके बाद टू लाख फिफ्टी टिल फाइव, फाइव लाख, तो फाइव परसेंट ऑफ टू फिफ्टी, तो ये आ गया साढ़े बारह हजार, साढ़े बारह हजार। उसके बाद पांच लाख से दस लाख ट्वेंटी परसेंट, तो ये आएगा आपका एक लाख, एक लाख। उसके बाद ये आता है फ्रॉम टेन लाख टिल ट्वेंटी थ्री लाख, तो थर्टी परसेंट ऑफ तेरह लाख, थर्टी परसेंट ऑफ तेरह लाख कितना आता है, तेरह लाख का तीस परसेंट, ये आता है three lakh ninety thousand, three lakh ninety, ठीक है। अब ये क्या हो गया, बारह हजार पांच सौ प्लस एक लाख प्लस तीन लाख नब्बे हजार, ये हो गया पांच लाख दो हजार पांच सौ, ठीक है, पांच लाख दो हजार पांच सौ ये हो गया। टोटल टैक्स लाइबिलिटी क्या आएगी आपकी, plus three lakh seventy two thousand, this is eight lakh seventy four five hundred, eight seventy four five hundred. Surcharge कुछ लगेगा नहीं क्योंकि पचास लाख से कम का है, तो ये भी आ गया एट सेवेंटी फोर फाइव हंड्रेड। फिर इस पर लगेगा health and education cess zero point zero four, thirty four nine eighty, thirty four thousand nine hundred and eighty. तो उसके बाद आप इस पर जब ऐड करोगे एट सेवेंटी फोर फाइव हंड्रेड, तो कितना आएगा ये nine zero nine four eighty, nine zero nine four, ठीक है सर, ये आएगा नाइन जीरो नाइन फोर एट्टी। लेकिन एक काम, एक काम रखो, यहां पर ये ग्रॉस अप वैल्यू थी ना, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ, एक छोटी सी गलती हो गई है। एट सेवेंटी फोर फाइव हंड्रेड तो आपका आया, एट सेवेंटी फोर फाइव हंड्रेड आपका आया, सरचार्ज इस पर कुछ नहीं लगेगा। यहीं पर आप हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगाओ, यहीं पर आप हेल्थ एजुकेशन सेस लगाओ, eight seventy four five hundred into zero point zero four कितना आता है, थर्टी फोर नाइन एटी आता है, यहीं लगाओ thirty four thousand nine hundred and eighty, thirty four thousand nine hundred and eighty ये लगा दो, फिर प्लस एट सेवेंटी फोर फाइव हंड्रेड ये आता है nine zero nine four eighty, nine zero nine four eighty. लेकिन अब देखो हम लोगों को टोटल इनकम और टैक्स लाइबिलिटी निकालनी है। यहां पर नौ लाख रुपए जो था ये तो नेट फिगर है ना, मतलब एक लाख रुपए का टीडीएस कटा हुआ होगा। मैंने आपको क्या बताया था, उस टीडीएस का क्रेडिट मिल जाएगा। तो अब देखो यहां नौ लाख नौ हजार चार सौ अस्सी में से नौ लाख नौ हजार चार सौ अस्सी में से कुछ गड़बड़ी हो गई क्या, कुछ तो गड़बड़ी हुई है। हाँ Eight seventy four five hundred plus thirty four thousand nine hundred and eight, नहीं नौ लाख नौ हजार, यही तो है, कोई इसमें दिक्कत वाली बात ही नहीं है, राइट। तो ये नौ लाख नौ, नौ लाख नौ हजार चार सौ अस्सी में से डिविडेंड कितना कटा, डिविडेंड पर टीडीएस कितना कटा होगा, नौ लाख तो आपका नेट वैल्यू है, तो इस पर दस लाख की ग्रॉस अप वैल्यू थी, दस लाख ग्रॉस अप वैल्यू हमने निकाली, मतलब एक लाख का टीडीएस कटा था, तो आप इसमें से एक लाख का टीडीएस माइनस कर दोगे और फिर ये आएगा आठ लाख नौ हजार चार सौ अस्सी रुपए, आठ लाख नौ हजार चार सौ अस्सी रुपए। I am sure सब समझ में आ गया। बोलो निश्चित फॉरएवर, बोलो निश्चित फॉरएवर, ठीक है। नेक्स्ट अब आ जाओ, taxability of shares issued at a premium, section 56 to 7 B, ठीक है। अब आप लोगों ने क्लास इलेवेंथ के अकाउंट्स में पढ़ा होगा, नहीं ट्वेल्थ के अकाउंट्स में पढ़ा होगा ना, कि जब आप शेयर्स को इशू करते हो तो आप उसको प्रीमियम पे इशू करते हो। वो याद करो वो ट्वेल्थ क्लास के अकाउंट्स के क्वेश्चंस जहां पर ये होता था कि ए लिमिटेड ने अपना इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग निकाली और फिर इशू किए शेयर्स को, और दस रुपए की फेस वैल्यू का शेयर था, दो रुपए के प्रीमियम पर इशू किए, राइट। तो ये प्रीमियम पर अगर आप इशू कर रहे हो तो आपका ये जो प्रीमियम वाला पैसा है उस पर income from other sources में टैक्स लगेगा, ठीक है। कैसे लगेगा, आओ देखो। If a closely held company, closely held company मतलब प्राइवेट लिमिटेड, मतलब पब्लिक लिमिटेड कर सकती है प्रीमियम पर, कोई इशू नहीं है। तो if a closely held company issues shares in excess of their fair value, fair value के ऊपर अगर इन्होंने इशू किया at premium to a resident person, then the following is chargeable tax under the head income from other sources. Issue price of the shares minus fair market value of the shares. ठीक है, issue price minus fair market value, ये आपका टैक्सेबल हो जाता है। एग्जांपल लेता हूं, सपोज पंद्रह रुपए का इशू प्राइस है, ठीक है, पंद्रह रुपए इशू किया, दस रुपए की फेस वैल्यू थी, ये हो गया इशू प्राइस, ये हो गया इशू प्राइस पंद्रह रुपए, फेस वैल्यू थी दस रुपए, ठीक है, और फेयर मार्केट वैल्यू कितनी है, फेयर मार्केट वैल्यू है सपोज बारह रुपए, फेयर मार्केट वैल्यू है सपोज बारह रुपए, तो टैक्स पांच रुपए पर नहीं लगेगा, टैक्स तीन रुपए पर लगेगा। तो यहां पर सरकार ने कहा कि फे, फेस वैल्यू से प्रीमियम पर आप इशू करना चाहते हो आप बिंदास करो, लेकिन जो फेयर मार्केट वैल्यू है उसके ऊपर तो मत करो। तो अगर फेयर मार्केट वैल्यू के ऊपर आपने किया, फेस वैल्यू दस रुपए थी, फेयर मार्केट वैल्यू बारह रुपए, ठीक, बारह रुपए के ऊपर अगर आपने किया पंद्रह रुपए, तो ये जो तीन रुपए है इस पर आपका टैक्स लग जाएगा, ठीक है। एक और एग्जांपल लेता हूं, अगर फेस वैल्यू दस रुपए है, ठीक है, और फेयर मार्केट वैल्यू आपकी बारह रुपए है, और ये जो इशू प्राइस है सपोज ये ग्यारह रुपए होता, अभी भी प्रीमियम पर इशू हुआ है टेन, दस रुपए से ऊपर हुआ है, लेकिन क्या अभी issue price fair market value से ज्यादा है? नहीं। तो क्या टैक्सेबिलिटी आएगी आईएफओएस में? नहीं, ठीक है। तो टैक्सेबिलिटी तभी अट्रैक्ट होती है अगर वो इशू प्राइस से अभी, अ, अ, अगर आपका जो इशू प्राइस है वो फेयर मार्केट वैल्यू से भी ऊपर हो, तभी टैक्सेबिलिटी अराइज होगी, अदरवाइज टैक्सेबिलिटी अराइज नहीं होती है।
ठीक है, आइए सर क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 नवंबर 2019 में आया था, 4 नंबर का ये सवाल। आइए, तो MLX Investments Private Limited was incorporated during the previous year 2019 having a paid up capital of 10 lakh rupees. ठीक है, तो ये प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, इसका जो पेड अप कैपिटल है 10 लाख रुपए का है और ये प्रीवियस ईयर 1920 में इनकॉर्पोरेट हुई थी। In order to increase its capital, अगर अपना कैपिटल इंक्रीज करने के लिए the company further issues 1 lakh shares having face value of 100 rupees each during the year at par as on 1 August 2022। ठीक है, तो 100 रुपए की फेस वैल्यू का शेयर था, उसने एट पार इशू किया, क्या प्रीमियम पर इशू किया? नहीं। Okay, FMV on such share as on 1 August 2022 was 85 rupees. FMV क्या थी? फेयर मार्केट वैल्यू क्या थी? फेयर मार्केट वैल्यू इस दिन पर थी 85 रुपीस। क्या 15 रुपए पर शेयर पर टैक्सेबल होगा या नहीं होगा? क्योंकि 100 रुपए पर इशू किया, फेस वैल्यू 100, एट पार इशू किया, लेकिन फेयर मार्केट वैल्यू 85 रुपीस की थी। तो अब फेस वैल्यू एट पार अगर इशू किया तो क्या ये, अ, जो टैक्सेबिलिटी आएगी 15 रुपए पर शेयर, ये टैक्सेबल होगा या नहीं होगा? तो द आंसर इज ये टैक्सेबल नहीं होगा। ठीक है, ये टैक्सेबल नहीं होगा क्योंकि शेयर्स को प्रीमियम पर इशू होना जरूरी है। आप प्रीमियम पर इशू करो, प्रीमियम पर इशू किया और फेयर मार्केट से ऊपर इशू किया, एफएमवी से ऊपर इशू किया, तब टैक्सेबिलिटी अराइज होगी। यहां पर आपने एट पार इशू किया है तो there won't be any taxability. So according to section 56(2)(7B, where a company not being a company in which public are substantially interested receives in any previous year from any person being a resident any consideration for issue of shares that exceeds the face value of the shares, the aggregate consideration received for such shares as exceeds the fair market value of the shares shall be taxable as income from other sources in the hands of the company. I hope ये वाली लाइन, ये लैंग्वेज आपको समझ में आ रही है। Where a company not being a company in which the public are substantially interested, यानी private limited company receives, private limited company को क्या मिलता है in any previous year from any person being a resident, किसी भी पर्सन से मिलता है, क्या मिलता है? Any consideration for issue of shares, shares issue करने पर कुछ कंसिडरेशन मिलता है that exceeds the face value of such shares, जो कि फेस वैल्यू को एक्सीड करे। अभी यहां पर फेस वैल्यू को तो एक्सीड हुआ नहीं, 100 रुपए का फेस वैल्यू था, 100 रुपए ही मिला। The aggregate consideration received for such shares as exceeds the fair market value of the shares shall be taxable as income from other sources. तो पहले फेस वैल्यू से ऊपर होना चाहिए, फिर देखो फेस वैल्यू से ऊपर है मतलब टैक्सेबिलिटी हो सकती है। टैक्सेबिलिटी कब होगी? अगर कंसिडरेशन फेयर मार्केट वैल्यू से भी ऊपर हो, तो the difference between the consideration and the fair market value will be taxable, otherwise not. तो इस केस में since MLX Investments Private Limited, a closely held company, issued 1 lakh shares having face value of 100 rupees each at par, that is 100 rupees each, though issue price is greater than the fair market value, no amount would be chargeable to tax under the head income from other sources.
ठीक, next, <clears throat> will your answer change if shares were issued at 105 rupees each? हाँ, तब हो जाता। अगर 105 रुपए पर, अ, शेयर्स को इश्यू किया जाता तो प्रीमियम पे तो हो गए, तो ये शेयर्स प्रीमियम पे तो हो गए, ठीक है, प्रीमियम पे तो हो गए। तो अब क्या होगा, अब आप देखोगे कि कितना टैक्सेबल होगा। अब 105 माइनस 100 मत कर देना, एकदम सीधा साधा लॉ ने लिखा हुआ है कि अगर प्रीमियम पर शेयर्स को इश्यू किया जा रहा है तो टैक्सेबिलिटी क्या होगी, consideration minus the fair market value. ठीक है, ये देखो issue price minus the fair market value. सबसे पहले देखो प्रीमियम पर इश्यू हुआ है या नहीं हुआ है। अगर प्रीमियम पर इश्यू हुआ है तो टैक्सेबल अमाउंट कैसे निकलेगा, consideration minus the fair market value. ठीक है, तो अभी यहां पर देखते हैं, in case shares are issued at a premium of 5 rupees per share, the difference between the issue price and the FMV of the shares. चल रही है रिकॉर्डिंग? हाँ चल रही है, ठीक है। लाइट में फ्लक्चुएशन हुई, मुझे लगा रिकॉर्डिंग बंद ना हो गई हो। In case shares are issued at a premium of 5 rupees per share, the difference between issue price and FMV of the shares, that is 105 minus 85 into 1 lakh rupees or 20, uh, 20 lakh rupees, shall be taxable as income from other sources. ठीक है, it shall be taxable as income from other sources. आओ आगे देखते हैं। What will be your answer if shares were issued at 105 rupees each and fair market value of the share was 120 rupees as on 1st August 2022? कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपने फेस वैल्यू से ऊपर इशू किया लेकिन फेयर मार्केट वैल्यू तो उससे भी ऊपर है, नो टैक्सेबिलिटी एट ऑल। आप प्रीमियम पर इशू करो, बस आप फेयर मार्केट वैल्यू पे, फेयर मार्केट वैल्यू के ऊपर इशू मत करो। तो देखो, If shares are issued at 105 rupees each and fair market value is 120 rupees each, no amount would be chargeable to tax even though the shares were issued at a premium, since shares are issued at a price which is less than the fair market value. However, as per section 56 to 10, if any property is received for inadequate consideration and the difference between the FMV and consideration exceeds 50,000 rupees, it is taxable in the hands of the recipient. Shares are included in the definition of property. In the present case, the shareholder has received shares of 105 rupees while the FMV is 120. Total amount कितना आया? 120 minus 105 into ये 15 लाख रुपए का आया। Since this exceeds पंद्रह पचास हजार रुपए, it will be taxable in the hands of the shareholder under section 56 to 10. ठीक है, कंपनी के हाथ में कोई टैक्सेबिलिटी नहीं होगी, लेकिन शेयर होल्डर के हाथ में टैक्सेबिलिटी होगी। शेयर होल्डर के हाथ में क्यों टैक्सेबिलिटी होगी? क्योंकि उसको शेयर्स मिले, मूवेबल प्रॉपर्टी मिली, मूवेबल प्रॉपर्टी मिली for inadequate consideration and aggregate value of that was exceeding 50,000 rupees and therefore shareholder के हाथ में ये टैक्सेबल हो जाएगा। ठीक है, शेयर होल्डर के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। फेयर मार्केट वैल्यू कितने की थी? 105 रुपए की थी, और इशू प्राइस क्या गया? नहीं, फेयर मार्केट वैल्यू 105 की नहीं थी, फेयर मार्केट वैल्यू 120 की थी, फेयर मार्केट वैल्यू 120 की थी और सस्ते में शेयर होल्डर्स को शेयर मिल गए। तो दिस माइनस दिस, पंद्रह रुपए पर शेयर हमने देखा तो एक लाख शेयर्स मिले तो पंद्रह लाख शेयर्स हो गए, तो शेयर होल्डर्स के हाथ में this will be taxable, share holders के हाथ में this will be taxable under section 56 to 10। ठीक, अब आ जाओ taxability of casual income. Casual income का क्या मतलब होता है? जैसे आपने लॉटरी वगैरह खेली या आपने कौन बनेगा करोड़पति में पैसा जीत लिया वगैरह वगैरह, तो इसको बोलते हैं कैजुअल इनकम। तो इस पर क्या होता है, इस पे फ्लैट थर्टी परसेंट का टैक्स लग जाता है, फ्लैट थर्टी परसेंट का। तो देखो, casual income means income in the nature of winning from lotteries, crossword puzzles, races including horse races, card games and other games of any sort, gambling, betting, etc. In the hands of the recipient, तो जिसको मिलता है पैसा उसके हाथ में फ्लैट थर्टी परसेंट का आपको लगता है tax plus surcharge as applicable and health and education cess. इसमें को-, कोई डिडक्शन अलाउड नहीं होता, कोई डिडक्शन अलाउड नहीं होता। और हाँ, जब आप इसको अपनी इनकम में इंक्लूड करोगे तो आप ग्रॉस अप करके इंक्लूड करोगे। दरअसल होता क्या है कि यहां पर भी जो भी ये लॉटरी वगैरह वाली चीजें होती हैं, इन पर तीस परसेंट का डिडक्शन टीडीएस काटा जाता है। ठीक है, जैसे शेयर्स और म्यूचुअल फंड्स में हम लोगों ने देखा ना दस परसेंट का टीडीएस काटा जाता है, उसी तरह से जो भी अमाउंट लॉटरी वगैरह से मिलता है उस पर थर्टी परसेंट का टीडीएस काटकर आपको पैसा दिया जाता है। तो सपोज मुझे सौ रुपए की लॉटरी लगी तो मुझे मिलेगा सिर्फ सत्तर रुपए, लेकिन मुझे अपनी इनकम में दिखाना कितना होगा, पूरा सौ रुपए। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सौ रुपए पर मैं जब टैक्स कैलकुलेट करूंगा तो जो तीस रुपए लॉटरी वाली कंपनी ने काट के जमा किया हुआ है उस तीस रुपए का मेरे को क्रेडिट मिल जाएगा, जैसे अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने देखा था क्वेश्चन करते हुए। ठीक है, तो मुझे ग्रॉस अप करके करना होगा। This income is subject to TDS under section 194B at the rate of 30% if it exceeds दस हजार रुपए। अगर दस हजार से ऊपर की इनकम होती है तभी दस परसेंट का टीडीएस कटता है। तो डिविडेंड्स और ये डिविडेंड इनकम वगैरह पे क्या था जो अभी थोड़ी देर पहले देखा था कि किसी कंपनी से अगर पांच हजार से ज्यादा का डिविडेंड इनकम मिलती है तो फिर वो कंपनी हमारा टीडीएस काटेगी दस परसेंट के रेट से। लेकिन यहां पर अगर दस हजार से ऊपर की हमारी कैजुअल इनकम होती है तो फिर हमारा टीडीएस कटता है थर्टी परसेंट के रेट से। मैं जरा पानी पी लेता हूं, पानी। ठीक है सर, आगे देखो। Therefore, it needs to be grossed up before including in the total income. For example, if you are supposed to receive say 10 lakh rupees as winnings from lottery, the payer will deduct 30% tax at source on it and will give you only 7 lakh rupees. In this case, the income from winnings from lottery, ये lottery क्यों लिखा है बार बार, lottery हो गई, which is to be included in your total income will be 10 lakh rupees. That is the gross value and not the 7 lakh rupees. तो formula for grossing up वही आपका यूनिटरी मेथड, ठीक है। तो यहाँ पर आप into hundred by seventy करोगे क्योंकि यहाँ पर तीस है, तो यहाँ पर वही हो गया कि नेट वैल्यू सत्तर होती है तो ग्रॉस वैल्यू सौ होती है। तो नेट वैल्यू अगर सपोज आठ लाख की है तो ग्रॉस वैल्यू क्या होगी, ग्रॉस वैल्यू कितनी होगी, आठ लाख इंटू हंड्रेड अपॉन सेवेंटी, आपका वही same plain and simple unitary method.
ठीक है। Winnings from races other than horse races are not subject to TDS. तो सिर्फ घोड़ों की रेस को कैजुअल इनकम माना जाता है, कोई और अगर रेसेस हैं तो उस पर टीडीएस नहीं कटेगा। Deduction under chapter 6A is not allowable from this income. तो जो हम लोग, अ, deductions from gross total income करेंगे वहां पर हम लोग इस चीज को एक बार फिर से सीखेंगे कि जो भी आपकी कैजुअल इनकम होती है, कैजुअल इनकम में से कोई भी डिडक्शन अलाउ नहीं होता है। कोई एटीसी, एटीडी वगैरह अगर आप लोगों ने पहले पढ़ा होगा तो आप लोग रिलेट कर पा रहे होगे, कोई इस टाइप का डिडक्शन अलाउड नहीं होता है। Adjustment of unexhausted basic exemption limit is also not permitted against such income. तो जैसे हमने लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स में देखा था ना कि अनएग्जॉस्टेड बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट का एडजस्टमेंट हो जाता था कि अगर आपकी जो बाकी सारी इनकम है वो 2.5 लाख से कम है, तो सपोज बाकी सारी इनकम आपकी 2 लाख की है, तो अभी 50,000 रुपए की बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट आपकी बच रही है, तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन अगर आपका 1 लाख रुपए का है तो 50,000 उसमें से एडजस्ट हो जाएगा और सिर्फ बचे हुए 50,000 पे ही आपको 20% का टैक्स पे करना होगा। हमने किए थे इसके काफी सारे क्वेश्चंस। तो देखो ये चीज कैजुअल इनकम में आपको नहीं मिलती है। In the hands of payer, ये तो हो गया in the hands of recipient. In the hands of payer क्या होता है? Payer is not liable to pay tax on distribution of, uh, distributed winnings, लेकिन पेयर को दस, तीस परसेंट का टीडीएस जरूर काटना होता है 194B और 194BB में, लेकिन अगर 10,000 से कम की विनिंग्स है तो पेयर को टीडीएस काटने की कोई आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट आता है taxability of interest on compensation या एनहांस्ड कॉम्पेंसेशन, सेक्शन 56 टू 8। ठीक है, तो इसके बारे में भी हम लोगों ने कैपिटल गेन्स करते समय बात की थी कि अगर एनहांस्ड कॉम्पेंसेशन पर हमारा, हमारे कैपिटल एसेट का कंपलसरी एक्विजिशन हो गया, कंपलसरी एक्विजिशन के बाद हम लोगों को कॉम्पेंसेशन मिला या एनहांस्ड कॉम्पेंसेशन मिला, और दोनों में से किसी पर भी अगर लेट पेमेंट की वजह से हमें इंटरेस्ट इनकम मिल रही है तो फ्लैट 50% का डिडक्शन अलाउ हो जाएगा और बाकी सारा टैक्सेबल हो जाएगा under the head income from other sources. The year of taxability is the year in which such interest is received. Deductions allowed 50% of interest received as per section 57. अब आ जाओ ये वाला क्वेश्चन देखा जाए, क्वेश्चन नंबर 20। तो क्वेश्चन नंबर 19 आप लोग अपने आप से कर लीजिएगा। Let's look at question number 20 now. On 10th October 2022, Mr. Govind, a bank employee, received 5 lakh rupees towards interest on enhanced compensation from state government in respect of compulsory acquisition of his land effected during the financial year 2014-15. तो 5 लाख रुपए का इंटरेस्ट मिला, 2.5 लाख रुपया taxable. Out of this interest, 1,50,000 relates to the financial year 2016-17, 165 to the financial year 2017-18, 185 to the financial year 18-19. He incurred 50,000 rupees by way of legal expenses to receive the interest on such enhanced compensation. तो ये सब कुछ नहीं होता, लीगल एक्सपेंसेस आपने किए हो तो बाहर में जाए, लेकिन 50% का फ्लैट डिडक्शन आपको मिलेगा। ठीक है, लीगल एक्सपेंसेस जो भी आपने इनकर किए उसका आपको कोई रिडक्शन नहीं मिलता, लेकिन जो भी टोटल आपको मिला है उसका आपको फ्लैट 50% का रिडक्शन जरूर मिलेगा। इट डजंट मैटर कि जो भी आपको इंटरेस्ट मिल रहा है वो कौन से प्रीवियस ईयर से रिलेटेड है, आपको जिस साल मिलेगा उस साल आपकी टैक्सेबिलिटी अराइज हो जाएगी। तो ये जो इतना सारा दिया हुआ है कि 1.5 लाख जो है वो 16-17 का है, एक पैंसठ जो है वो 17-18 का एंड सो ऑन, इसका कोई मतलब नहीं है। ये जो लीगल एक्सपेंसेस इसने 50,000 रुपए के इनकर किए, इसका भी कोई मतलब नहीं होता है।
How much of interest on enhanced compensation would be chargeable to tax for the assessment year 23-24? It's very simple. ढाई लाख रुपए आपका टैक्सेबल हो जाएगा। 5 लाख है, ढाई लाख रुपए से टैक्सेबल हो जाएगा। आप इसका ये पढ़ लीजिएगा अपने आप। आइए सर क्वेश्चन नंबर 21 पर आते हैं। नवंबर 2020 में आया था सवाल 4 नंबर का। Let's see. Miss Julie received the following amounts during the previous year 22-23. Number 1, received loan of 5 lakh rupees from ABC Private Limited, a closely held company engaged in textile business. She is holding 10% of the equity share capital in the said company. The accumulated profit of the company was 2 lakh rupees on the date of the loan. बात ही खत्म हो गई, 2 लाख का डीम्ड डिविडेंड हो गया आपको। सेक्शन 222E आज ही पढ़ा हम लोगों ने, ठीक है। क्लोजली हेल्ड कंपनी है, इसमें मिस जूली की 10% की शेयर होल्डिंग है और क्लोजली हेल्ड कंपनी से 5 लाख रुपए का लोन मिल रहा है, 2 लाख के अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स हैं, तो to the extent of accumulated profits ये आपके टैक्सेबल हो जाएंगे income from other sources में एज डीम्ड डिविडेंड, ठीक है। तो any payment by way of a loan by a closely held company to its shareholders holding not less than 10% of the voting power is deemed as dividend to the extent of accumulated profits of the company. Accordingly, out of 5 lakh rupees given by ABC Limited to Miss, uh, Miss Julie, loan to the extent of 2 lakh rupees would be treated as deemed dividend for assessment year 23-24 and will be taxable in her hands. Next, received interest on enhanced compensation of 5 lakh rupees. Out of this interest, 150 relates to the previous year 18-19, 190 to the previous year 19-20, and 160 relates to the previous year 2021. <coughs> So sorry. She paid 1 lakh rupees to her advocate for her efforts in this matter. ठीक है, तो एनहांस्ड कॉम्पेंसेशन 5 लाख के मिला, फ्लैट 50% का रिडक्शन, 2.5 लाख रुपए टैक्सेबल। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि 1 लाख रुपए लॉयर को दिया, इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता कि इस 5 लाख रुपए में से कितना कितना पैसा कौन कौन से साल को रिलेट करता है। तो ये भी पूरा आपका हो जाएगा। Discuss the tax implications if any arising from these transactions in a hand with reference to assessment year 23-24। तो ये भी आप लोग देख लो, 2.5 लाख रुपए आपका टैक्सेबल हो जाएगा। तो ये 4 नंबर का सवाल आया था नवंबर 2020 में। सिंपल। <clears throat> चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं। ICAI स्टडी मटेरियल का इलस्ट्रेशन नंबर 2 है। Let's look at it now. Mister A, a dealer in shares, received the following without consideration during the previous year 22-23 from his friend Mr. B. ठीक है, क्या क्या मिला आओ देखते हैं। सबसे पहले मिला cash gift of 75,000 rupees on his anniversary 15 April 2022। ठीक है, तो ये कैश गिफ्ट अगर दोस्त से मिल रहा है और वेडिंग एनिवर्सरी पर मिल रहा है तो पूरा का पूरा टैक्सेबल हो जाएगा क्योंकि 50,000 से ऊपर है, right. Bullion, the fair market value of which was 60,000 rupees on his birthday 19 June 2022। ठीक है, तो अब इसको बुलियन मिला, बुलियन की फेयर मार्केट वैल्यू क्या है, 50,000 से ज्यादा है, तो पूरी 60,000 की वैल्यू टैक्सेबल हो जाएगी।
A plot of land at Faridabad on 1st July 2022, the stamp value of which is 5 lakh rupees on that date. Mr. B had purchased this land in April 2009. तो मिस्टर ए को तो फ्री ऑफ कॉस्ट मिल गया ना 5 लाख की स्टैंप ड्यूटी वैल्यू का, तो ये स्टैंप ड्यूटी वैल्यू पूरी की पूरी आपकी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल हो जाएगी, बिकॉज ये आपका फेयर, ये जो स्टैंप ड्यूटी वैल्यू ये 50,000 रुपए से ज्यादा है। और अगर इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में मान लिया गया तो मिस्टर ए के लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन 5 लाख हो जाएगी और पीरियड ऑफ होल्डिंग इसी डेट से स्टार्ट हो जाएगा 1 जुलाई 2022 से। <clears throat> आगे देखो, Mister A purchase from his friend Mister C, ये मिस्टर ए के बारे में ही बात हो रही है। इसने अपने दोस्त सी से परचेज किया, who is also a dealer in shares, 1000 shares of X Limited at 400 rupees each on 19th June 2022, the fair market value of which was 600 rupees each on that date. ठीक है, तो अभी यहां पर क्या हो गया, सस्ते में शेयर्स खरीदा, कितने रुपए का, ये 400 रुपए में खरीदा, 600 रुपए की वैल्यू थी, 200 रुपए पर शेयर की इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज हुई। ठीक है, क्यों इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज हुई, क्योंकि 200 इंटू हजार, 200 इंटू हजार कितना हो जाएगा आपका, 200 इंटू हजार, 200 इंटू हजार शेयर्स खरीदा ना, 200 इंटू हजार शेयर्स, तो ये आ गया 20 लाख रुपए। तो जो भी डिफरेंस है कंसिडरेशन और फेयर मार्केट वैल्यू का, वो 50,000 रुपए से एक्सीड कर रहा है, तो ये पूरा 20 लाख का इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होगा। आगे देखो, Mister A sold these shares in the course of his business on 23rd June 2022, right? तो अच्छा, मिस्टर ए है क्या, मिस्टर ए डीलर है क्या? अच्छा, Mister A is a dealer in shares. अगर Mister A is a dealer in shares और ये इस शेयर्स को खरीद रहा है तो सस्ते में खरीदने पर आईएफओएस थोड़ी लगेगा, क्योंकि ये तो इसके लिए स्टॉक इन ट्रेड आ गया। ठीक है, ये इसके लिए स्टॉक इन ट्रेड आ गया। तो अगर मिस्टर सी से इसने शेयर्स खरीदे और फिर आगे अपने बिजनेस पर्पस में बेच दिए इसको, तो ये भी खुद भी डीलर इन शेयर्स है। ठीक है, कल हम लोगों ने इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन किया था ना, वो ज्वेलर वाला क्वेश्चन किया था, तो यहां पर ये शेयर्स में आ गया। तो ए जो है वो भी डीलर इन शेयर्स है, सी जो है वो भी डीलर इन शेयर्स है। तो डीलर इन शेयर्स से अगर आप, अ, अ, मूवेबल प्रॉपर्टी खरीद रहे हो तो वो तो अपने बिजनेस के लिए अगर खरीद रहे हो तो वो तो स्टॉक इन ट्रेड की तरह से आ गया, तो इसलिए उस पर आईएफओएस में टैक्सेबिलिटी नहीं अराइज होती है। Further, on 1st November 2022, Mr. A took possession of property, office building, booked by him 2 years back at 20 lakh rupees. The stamp duty value of the property as on 1st November 2022 was 32 lakh rupees and on the date of booking was 23 lakhs. अच्छा, तो बुकिंग के टाइम पर 23 लाख रुपए की स्टैंप ड्यूटी वैल्यू थी और पोजेशन के टाइम पर 32 लाख रुपए की स्टैंप ड्यूटी वैल्यू आ गई। अब हमें यह देखना होगा कि अगर इसने बुकिंग के टाइम पर कुछ भी पैसा दे दिया होगा, होली या पार्टली कुछ भी दिया होगा, तो हम बुकिंग के टाइम वाली स्टैंप ड्यूटी वैल्यू को कंसिडर करेंगे। He had paid 1 lakh rupees by account pay check as down payment on the date of booking. हाँ तो ठीक है, बुकिंग के टाइम पे इसने दे दिया। अब देखो 23 lakhs minus 20 lakhs, 23 lakhs minus 20 lakhs, 3 lakh rupees का डिफरेंस है, राइट। एसडीवी यही वाली कंसिडर की जाएगी, तो 23 lakhs minus 20 lakhs, 3 lakh rupees का डिफरेंस आ गया आपका, जो कि 50,000 से ज्यादा है। अब हमें एक चीज और देखनी होगी कि क्या 23 लाख रुपीस 20 लाख के दस परसेंट, 20 लाख के 110% से ज्यादा है, तो 20 लाख का 110% कितना आएगा, 22 लाख आएगा, और 23 लाख जो है वो 22 लाख से ज्यादा है, ठीक है। तो यहां पर तो टैक्सेबिलिटी आई जाएगी income from other sources में। कितनी टैक्सेबिलिटी आएगी, 23 माइनस 20, 3 लाख रुपए की टैक्सेबिलिटी आ जाएगी income from other sources में। इससे रिलेटेड कल हम लोगों ने काफी सारे क्वेश्चंस किए ही भी थे, ठीक। On 1st March 23, he sold the plot of land at Faridabad for 7 lakh rupees. तो फरीदाबाद का प्लॉट ऑफ लैंड जो कि यहां पर मिला था, <clears throat> किससे मिला था, मिस्टर बी से गिफ्ट में मिला था प्लॉट ऑफ लैंड, उसको 7 लाख रुपए में बेच दिया, उसको 7 लाख रुपए में बेच दिया। Compute income of Mister A chargeable under the head income from other sources and capital gains for assessment year 23-24। वाह, काफी कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन, बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है, बहुत ही सारी चीजें आप लोगों की यहां पर कवर हो जाएंगी, ठीक, बहुत सारी चीजें आप लोग के यहां पर कवर हो जाएंगी इस वाले क्वेश्चन से। आओ देखते हैं, एक एक करके शुरू करेंगे। पहले income from other sources निकाल लेते हैं, कैपिटल गेन्स बाद में निकालेंगे, ठीक है। तो income from other sources में सबसे पहले 75,000 रुपए का कैश गिफ्ट, तो ये तो एज इट इज टैक्सेबल हो जाएगा, 75,000 रुपीज का, 75,000 रुपीज का कैश गिफ्ट ये आपका टैक्सेबल हो गया। उसके बाद बुलियन, 60,000 रुपए का बुलियन, ये भी आपका टैक्सेबल हो जाएगा, 60,000 रुपए का बुलियन ये भी टैक्सेबल हो जाएगा। उसके बाद देखो, a plot of land at Faridabad on 1st July 22, the stamp valuation of which was 5 lakh रुपए। ये गिफ्ट मिला मिस्टर बी से, तो ये पूरी की पूरी 5 लाख रुपए जो है ये income from other sources में टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। तो ये 5 लाख रुपए income from other sources में टैक्सेबल हो गया। उसके बाद Mister A purchase from his friend Mister C who is also a dealer in shares, तो सी से जो भी शेयर्स लिए उस पर कोई टैक्सेबिलिटी नहीं आएगी। उसके बाद further on 1 November 2022 Mister A took possession of property booked by him 2 years back at 20 lakh rupees. तो इस पर 3 लाख रुपए का हम लोगों ने कैलकुलेट किया था, तो पोजेशन ऑफ प्रॉपर्टी 3 लाख रुपए, ठीक। अब सुनना, कई सारे लोग सोच रहे होंगे कि सर ये जो शेयर्स खरीदे थे 1000 और फिर ये शेयर्स बेच दिए, तो इसकी भी तो कोई प्रॉफिट तो होगा, पीजीबीपी में तो होगा, पर सवाल ने हमसे पूछा ही नहीं है। <clears throat> सवाल ने हमसे क्या पूछा है, सवाल ने हमसे कहा है income from other sources निकालो और कैपिटल गेन्स निकालो, बस। क्वेश्चन ने हमसे पीजीबीपी निकालने के लिए बोला ही नहीं है। आप एकदम सही हो, अगर यहां पर 1000 शेयर्स इसने 400 रुपए में खरीदे, ठीक है, और उसके बाद इनको बेच दिया ट्वेंटी थर्ड जून को, तो पीजीबीपी इनकम तो डेफिनेटली अराइज हुई होगी, पर क्वेश्चन हमसे बोला ही नहीं निकालने के लिए, तो हमसे कोई बोला ही नहीं तो हम काहे निकाले, हमसे कोई बोला नहीं। जनरेटर लगा दे हम दस, जनरेटर तो हम लगा दे दस, तो भैया काहे नहीं लगवा रहे हो, हमसे कोई बोले ही नहीं, कोई बोले तब तो लगाएंगे। तो पीजीबीपी की इनकम तो हम निकाल दें अभी तुरंत, काहे नहीं निकाल रहे, हमसे कोई बोला ही नहीं, सवाल ने बोला हमसे, सवाल ने हमसे बोला ही नहीं, तो हम नहीं निकालेंगे, ठीक, इतनी सी बात है बस। एनीवे, तो ये income from other sources आपकी आ जाएगी seventy five thousand plus sixty thousand plus five lakhs plus three lakhs, nine lakh thirty five thousand, nine lakh thirty five thousand rupees की आपकी income from other sources निकल कर आ गई है। अब आपको कैपिटल गेन्स निकालना है। तो देखो फर्स्ट मार्च को सात लाख रुपए में प्लॉट बेचा, ठीक है, और मिला कब था, फर्स्ट जुलाई दो हज़ार बाईस को, तो साल भर के अंदर अंदर ही बेच दिया, शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट, तो full value of consideration will be seven lakh rupees, क्योंकि फर्स्ट मार्च की कोई भी स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू वगैरह कुछ नहीं दिया हुआ है, तो सेवन लाख रुपीज आपकी फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन हो जाएगी, ठीक है। अब ये प्लॉट इसको मिला था फर्स्ट जुलाई दो हज़ार बाईस को, फ्री ऑफ कॉस्ट मिला था, ठीक है, विदाउट कंसिडरेशन मिला था, और इस समय इसकी स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू पांच लाख की थी। तो क्योंकि ये स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू को income from other sources में कंसिडर करके टैक्स पे कर चुका है, तो अब इसलिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन यहां पर पांच लाख रुपए ही मान ली जाएगी, पांच लाख रुपए यहां पर मान ली जाएगी, और दो लाख रुपए का कैपिटल गेन आपका अराइज होगा, ठीक है, दो लाख रुपए की आपकी कैपिटल गेन की इनकम अराइज होगी। इसके <clears throat> काफी तगड़े तगड़े नोट्स यहां पर मैंने दिए हुए हैं आप लोगों को, पूरा समझा के, जो भी हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कशन किया वो पूरा का पूरा यहाँ पर रिटर्न में भी दिया हुआ है, तो आप उसको पढ़ सकते हैं, राइट। चलो अब हमारा ये खत्म हो जाता है, बस ये चैप्टर हमारा खत्म ही होने वाला है। हम लोग आ जाते हैं टैक्सेबिलिटी ऑफ अदर इनकम्स पर। बाकी सारी की सारी चीजें हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर चुके हैं, एक घंटा हो चुका है, एक घंटे से ऊपर ही हो गया, तो हमारा बस ये चैप्टर खत्म होने की कगार पे ही आ गया है, ठीक है। आओ देखते हैं बाकी सारी इनकम्स कैसे कैसे टैक्सेबल होंगी। तो देखो, employees contribution towards staff welfare schemes, employees contribution towards staff welfare scheme. तो एम्प्लॉयर के पास जब एम्प्लॉय पैसा देता है स्टाफ के वेलफेयर के लिए, तो एम्प्लॉयर के हाथ में क्या होता है, देखो, any sum received by an employer assessee, जो एम्प्लॉयर है, from his employees as contributions to any provident fund, superannuation fund or any other fund for the welfare of the employees, ये income from other sources में टैक्सेबल हो जाती है if it is not taxable under the head PGBP, ठीक है, if it is not taxable under the head PGBP तभी ये income from other sources में होगी, अदरवाइज ये पीजीबीपी में टैक्सेबल होगी। आगे देखो, इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज, सिक्योरिटीज पर अगर कोई भी आपको इंटरेस्ट मिलता है तो फिर वो income from other sources में होता है if it is not taxable under the head PGBP. कब होगा पीजीबीपी में? अगर आप फाइनेंशियल कंपनी हो, आपका काम ही यही है कि आप पैसे का लेन देन वाला बिजनेस करते हो, तो अगर आपको कुछ भी इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज मिलता है तो आपका पीजीबीपी में टैक्सेबल होगा, otherwise income from other sources में टैक्सेबल होगा।
Higher income of plant machinery furniture, मतलब आपके पास प्लांट मशीनरी फर्नीचर है, आपने उसको किराए पर दिया है, अगर आपका काम ही यही है तो पीजीबीपी में टैक्सेबल होगा, otherwise income from other sources में काम टैक्सेबल होगा। Simple common sense logic. Higher income of plant machinery and furniture along with building, अगर आप बिल्डिंग के साथ दे रहे हो, अगर आप बिल्डिंग के साथ दे रहे हो तो देखो, where letting out of buildings is inseparable from the letting out of machinery, plant or furniture, the income from such letting, ठीक है, इनसेपरेबल, वो हम लोगों ने इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में बात की थी ना, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में हम लोगों ने बात की थी कि अगर वो इनसेपरेबल है, ठीक है, वहां पर भी हम लोगों ने बात की थी कि या तो आईएफओएस में टैक्सेबल होगा या तो पीजीबीपी में टैक्सेबल होगा। अगर मेरा काम ही यही है कि मैं ऑफिस वर्क स्पेसेस बना बना के रेंट पर देता हूं, तो मैंने बिल्डिंग भी दी है और मैंने कुछ कुछ एक्सेसरीज भी दी है, प्लांट मशीनरी फर्नीचर वगैरह भी दिया हुआ है, तो अग्रीमेंट इनसेपरेबल है और ये मेरा काम है, तो पीजीबीपी में टैक्सेबल होगा। अदरवाइज मैं रिटायर्ड हूं अगर और मैंने बस ऐसे ही मेरे पास खाली प्लॉट पड़ा हुआ था, मैंने उसमें बनवा के दे दिया, तो फिर ये मेरा आईएफओएस हो जाएगा। Any sum received under a keyman insurance policy, including the sum allocated by way of bonus on such policy. तो ये <clears throat> कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी में क्या होता है? अच्छा, कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी होता क्या है पहले तो वो बताते हो। जैसे रिलायंस इंडस्ट्रीज के लिए ना Mukesh Ambani is a key man, ठीक है, मुकेश अंबानी जी जो है वो की पर्सन है, की मैनेजरियल पर्सन, वो की मैन है, राइट। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज क्या करती है, अपने की पर्सन के लिए इंश्योरेंस पॉलिसी निकलवाती है कि कल को इनको कुछ हो जाता है तो कंपनी को बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, ठीक है, इनका तो होगा ही होगा, कंपनी का भी बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, तो कंपनी उस, उस नुकसान की भरपाई के लिए इंश्योरेंस करवाती है, अ, मुकेश अंबानी जी के नाम पर, ठीक है, कंपनी इस, इस नुकसान की भरपाई के लिए मुकेश अंबानी जी के नाम पर इंश्योरेंस करवाती है, इसी को बोलते हैं कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी, राइट। तो इसका जो पैसा मिलता है अगर वो एम्प्लॉयर को मिलता है तब तो पीजीबीपी में टैक्सेबल होगा, अगर वो अंबानी जी को मिल जाता है, एम्प्लॉय को मिलता है, तब तो इनकम फ्रॉम सैलरीज में टैक्सेबल होगा। और अगर किसी भी और को मिलता है, मतलब एम्प्लॉय के जैसे लीगल एयर्स वगैरह हो गए, वाकई कुछ भगवान ना करे कुछ हो गया और फिर लीगल एयर्स को मिला, तो फिर उनके हाथ में इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल हो जाता है, ठीक है। तो अगर कंपनी को मिला तो पीजीबीपी में, एम्प्लॉय को खुद को मिल गया जो कीमैन है उसी को मिल गया, पॉलिसी मैच्योर हो गई, मस्त रहा एकदम, पॉलिसी मैच्योर हो गई, पैसा मिला तो इनकम फ्रॉम सैलरीज में टैक्सेबल होगा। किसी भी और को मिला तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होगा। उसके बाद compensation received on termination for termination, termination of his employment. अच्छा, अगर आपने एम्प्लॉयमेंट टर्मिनेट करवा दिया, जैसे आपके पास कोई एम्प्लॉई है, आपने उससे कहा भैया अब तुम जाओ, कहता हम ना जाएंगे, भैया जाओ, भैया हम ना जाएंगे, अब तुम्हारी सर्विसेज, तुम्हारी सेवाओं की आवश्यकता समाप्त हो गई है, your services are no longer required, तो हम ना जाएंगे, तो लो 5 करोड़ रुपए आप जाओ।
ठीक है, तो अब termination, any compensation और any other payment due to और received by any person by whatever name called in connection with the termination of his employment और for modification of the terms of the conditions relating thereto, तो ये भी income from other sources में टैक्सेबल होगी। This will not be taxed under income from salaries, please be very sure about it. Income from salaries में वही इनकम्स चार्जेबल होती हैं जो एम्प्लॉयर एम्प्लॉई के रिलेशनशिप के बेसिस पर टैक्सेबल की जाती है। अभी हम लोग कल से इनकम फ्रॉम सैलरीज ही स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है, तो इनकम फ्रॉम सैलरीज में वहां पर भी हम लोग इस चीज को पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे। आगे देखो, interest on post office savings bank account, तो अब देखो ये 3500 रुपए तक एग्जेम्प्ट है in case of individual account, और अगर ज्वाइंट अकाउंट है तो 7000 रुपए तक एग्जेम्प्ट है। उसके बाद ये इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल है if it is not taxable under the head PGBP. ठीक है, तो यहाँ पर भी हो जाएगा ना कि कंपनी का ही काम है कि वो ये कोई फाइनेंशियल टाइप की कंपनी होगी तो उसके लिए तो पीजीबीपी में टैक्सेबल हो जाएगा, otherwise income from other sources में टैक्सेबल होगा। सैलरीज ऑफ एमपीज एमएलएज, तो ये भी आपका इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होगा। इनकम फ्रॉम सब लेटिंग, सब लेटिंग का मतलब मैंने कोई मकान किराए पर लिया फिर मैंने उसी मकान को किराए पर दे दिया, तो ये इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल हो जाएगा। Interest on bank deposits and loans, income from other sources. Directors fee, income from other sources. Directors fee अलग होती है, सैलरी अलग होती है। सैलरी इनकम फ्रॉम सैलरीज में होगी, पर डायरेक्टरशिप के लिए जो अलग से फीस दी जाएगी वो income from other sources. Interest on foreign government securities, other sources. Agricultural income received outside India, other sources. Income of race establishment, other sources. Commission received by director on giving bank guarantee for the company. तो कंपनी को लोन चाहिए, कंपनी ने लोन लिया, एक डायरेक्टर ने बैंक को गारंटी दे दी कि हाँ अगर कंपनी लोन रीपे नहीं कर पाती है तो मैं रीपे करूंगा, तो ये भी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होगा। Salary received by a partner from partnership firm, ये पीजीबीपी में जाएगा। तो पार्टनरशिप फर्म से जो सैलरी आपको मिलती है that is taxable under the head PGBP, that is not taxable under the head income from salaries. ठीक है, चलो बस अब आ जाओ, ये वाला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 25, let's look at it. Question number 25 पर हम आ जाते हैं। देखो, examine under which heads of the following, uh, under which heads the following incomes are taxable. तो कौन कौन से हेड्स में टैक्सेबल है? तो देखो, rental income in case property held as stock in trade for 3 years. तो ये तो हम लोगों ने बात की ना, अगर 2 साल के बाद अगर आप स्टॉक इन ट्रेड में इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में हम लोगों ने बात की थी कुछ दिन पहले कि अगर दो, अगर आप बिल्डर हो और 2 साल से ज्यादा आपने नई प्रॉपर्टी बनाकर रखी हुई है और उसके बाद आप उसको अगर नहीं बेच पाते हो तो हम डीम्ड लेट आउट मान लेंगे। यहां पर तो साफ साफ बोल दिया कि स्टॉक इन ट्रेड वाली प्रॉपर्टी और उससे रेंटल इनकम आ रही है, तो अगर रेंटल इनकम आ रही है तो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी हो जाता है, not PGBP, not PGBP. Profit, अगर प्रॉपर्टी आपकी held as stock in trade है तो पीजीबीपी इनकम तब होगी जब आपने प्रॉपर्टी को बेचा होगा, तब कैपिटल गेन्स नहीं होगा, पीजीबीपी होगा क्योंकि स्टॉक इन ट्रेड है। लेकिन अगर रेंटल इनकम आ रही है तो income from house property.
Salary received by a partner from his partnership firm, तो पार्टनरशिप फर्म से अगर सैलरी मिलती है तो वो पीजीबीपी हेड के अंदर टैक्सेबल हो जाता है, ठीक है। सैलरी अगर पार्टनरशिप फर्म से मिल रही है, क्योंकि पार्टनरशिप फर्म से जो सैलरी मिलती है पार्टनरशिप फर्म का तो वो पार्टनर है ना, पार्ट ओनर है ना उसका, तो अगर ओनर है, ओनर को सैलरी मिल रही है तो पीजीबीपी है ना, बिजनेस कर रहा है तभी तो सैलरी लेता है, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप नहीं है। फर्म के साथ पार्टनर का एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप नहीं है, फर्म का पार्टनर के साथ ओनरशिप वाला रिलेशन है। इसलिए अगर फर्म से उसको कोई सैलरी मिल रही है तो फिर it's not an employer who is paying salary to the partner as an employee, उसको एज अ बिजनेस ओनर की वजह से मिल रहा है, तो इसलिए PGBP. Rental income of machinery, तो rental income from machinery income from other sources में टैक्सेबल होगी if it is not chargeable to tax at the head profits and gains from business और प्रोफेशन, ठीक। उसके बाद winnings from lotteries by a person having the same as a business activity, तो अगर बिजनेस एक्टिविटी की तरह से हो रहा है तब भी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में ही टैक्सेबल होगा। Yes, winning from lotteries by a person having the same as business activity, उसका धंधा थोड़ी होगा कि वो लॉटरी जीतता रहे, उसका धंधा होगा कि वो लॉटरी के टिकट्स वगैरह बेचेगा, राइट। लेकिन अगर लॉटरी के टिकट्स बेचने पर एक आध टिकट खुद से ले लिया और लॉटरी निकल आई, तो winnings from lottery is always income from other sources. कोई आपका रेगुलर कोर्स में आप थोड़ी लॉटरी जीतते रह सकते हो, है ना। रेगुलर कोर्सेज में कोई सोच रहा है कि क्या करता है, लॉटरी जीतता है, ऐसे थोड़ी हो सकता है, पॉसिबल ही नहीं है। तो ये आपका इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल हो जाएगा। Salary is payable to member of parliament, तो एमपी एमएलए की सैलरी तो हम लोगों ने देखा आईएफओएस में टैक्सेबल होती है। Receipts without consideration, receipts without consideration, तो ये भी आपका इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल हो जाएगा। मतलब आपको कुछ पैसा मिला लेकिन आपने उसके बदले कुछ नहीं किया, तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल हो जाएगा। In case of retirement interest on employees contribution if provident fund is unrecognised, तो रिटायरमेंट के समय पर प्रोविडेंट फंड से जो आपको पैसा मिलता है वो कौन से हेड में टैक्सेबल हो जाता है, अगर अनरिकॉग्नाइज्ड फंड है तो। तो ये हम लोग जब इनकम फ्रॉम सैलरी करेंगे ना, कल से हम लोग जब इनकम फ्रॉम सैलरीज वाला चैप्टर करेंगे तो उसमें इसके बारे में और बात करेंगे, तो आपको और क्लैरिटी के साथ समझ में आएगा। अभी आप बस इतना समझ लो कि एम्प्लॉइज कंट्रीब्यूशन प्रोविडेंट फंड अगर अनरिकॉग्नाइज्ड है तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में वो टैक्सेबल होता है, ठीक है। बाकी ये प्रोविडेंट फंड्स क्या क्या होते हैं हम लोग जब कल से इनकम फ्रॉम सैलरी स्टार्ट करेंगे तब आपको और क्लैरिटी के साथ समझ में आएंगी ये चीजें। उसके बाद अरे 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 भागो मत, अरे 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 भागो मत, ये हो गया eight. Rental income in case of a person engaged in the business of letting out of properties. हाँ, लेटिंग आउट ऑफ प्रॉपर्टीज अगर है तब तो कोई पंगा ही नहीं है, profits and gains of business and profession से टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहां पर दिया हुआ है कि कौन कौन से डिडक्शंस आपको अलाउड होते हैं, तो सेक्शन 57, तो एक तो हमें पता ही है यहां पर, जैसे इंटरेस्ट ऑन एनहांस्ड कॉम्पेंसेशन के अगेंस्ट 50% का रिडक्शन अलाउ हो जाता है, राइट। तो ये पूरा थियोरेटिकल है, इसको आप लोग अपने आप से पढ़ सकते हो, इसमें कुछ समझाने का नहीं है, ठीक है। तो ये आप अपने आप से पढ़ सकते हो। एक आध चीज मैं बता देता हूं, जैसे डिविडेंड या income in respect of units of mutual fund है, तो इसमें 20% of the gross, gross up value जो है उतने का इंटरेस्ट एक्सपेंसेस का रिडक्शन आपको अलाउड है, है ना। अगर इंटरेस्ट ऑन एनहांस्ड कॉम्पेंसेशन आपको मिल रहा है तो 50% का फ्लैट डिडक्शन अलाउड है। तो ये सेक्शन 57 जो है ये प्योरली थियोरेटिकल है, इसको आप लोग यहां पर पढ़ सकते हो।
उसके बाद आपका, आपका आ जाता है डिडक्शंस नॉट अलाउेबल। तो ये भी एकदम से सेल्फ एक्सप्लेनेटरी टाइप का ही है, इसको भी आप लोग अपने आप से पढ़ सकते हो। ठीक है, हम आ जाते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन पर। इंटरेस्ट, ये non, deductions allowable, deductions not allowable आप अपने आप से पढ़ लेना, एकदम सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। ठीक है, हम आ जाते हैं अपने आज के आखिरी सवाल पर, क्वेश्चन नंबर 26 पर, जो कि नवंबर 1998 में आईसीएआई ने पूछा था। नवंबर 1998 का यह सवाल है आप लोगों के सामने। आइए सर, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, काफी सारी चीजें दिमाग में आती जाएंगी तो बड़ा मजा आएगा। देखो, J furnishes the following particulars relating to his house properties and other incomes and expenditure for the year 22-23. तो हाउस प्रॉपर्टीज और अदर इनकम से रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपको दी जा रही है। First house, this house is taken by him on lease for 10 years, which is let to a tenant for his residence at a monthly rent of 2400 rupees. He has incurred the following expenses during the year. <clears throat> ठीक है, 10 साल की लीज है, जल्दी से मेरे को बताओ, 10 साल की लीज है, 10 साल की लीज पे क्या ये ओनर मान लिया जाएगा? 10 साल की लीज होने की वजह से क्या ये ओनर मान लिया जाएगा? नहीं, ये ओनर नहीं माना जाएगा। डीम्ड ओनरशिप वाला जो कॉन्सेप्ट था उसमें इट वाज नेसेसरी कि जो लीज है वो 12 साल या उससे ऊपर की होनी चाहिए, राइट। तो 10 साल की लीज पर इसने मकान लिया और फिर इसने उसी मकान को दोबारा रेंट आउट कर दिया, तो क्या ये इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में टैक्स होगा? नहीं, ये टैक्सेबल होगा under income from other sources, क्योंकि ये सब लेटिंग हो रही है। ठीक है, ये आपकी सब लेटिंग हो रही है। <clears throat> तो अगर सब लेटिंग होगी, अगर सब लेटिंग होगी तो क्या ये लीज रेंट, सैलरी ऑफ दरबान, इंटरेस्ट ऑन लोन टेकन, ये सब, सबका डिडक्शन आपको मिलेगा? ऑफ कोर्स मिल जाएगा। अगर सब लेटिंग होगी तब तो ये सारे के सारे डिडक्शंस आपको मिल ही जाएंगे बहुत आराम से। ठीक है, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में ये सारा पंगा होता है कि नहीं ग्रॉस एनुअल वैल्यू होगा, फिर ये होगा, फिर वो होगा, फिर वो होगा। पर सब लेटिंग के केस में जो भी आप जेन्युइन है आपके पास, आप दिखा दो कि ये ये खर्चे हैं, आपको आराम से डिडक्शन मिल जाएगा। ठीक है, तो ये एक तो ये हो गया। अब दूसरा house, This house was constructed by him in 2005 but was transferred to his wife in 2010 out of love and affection. वाह, out of love and affection अपनी वाइफ को इसने ट्रांसफर कर दिया, तो डीम्ड ओनर यही बंदा होगा।
डीम्ड ओनर इसी को मान लिया जाएगा, जे को, ठीक है, J will be the deemed owner, ठीक है। He however continues to stay in this house with his, with his wife till date. तो अब तो और क्लियर हो गया, क्योंकि ये भी हो सकता था ना कि भाई अग्रीमेंट टू लिव अपार्ट वाला तो नहीं है, क्योंकि अग्रीमेंट टू लिव अपार्ट होता तो डीम्ड ओनर नहीं माना जाता, लेकिन अभी अपनी बीवी के साथ वहीं पर उसी घर में रह रहा है, ठीक, तो अग्रीमेंट टू लिव अपार्ट तो नहीं है। He has taken a loan for the construction of this house for which interest of 6,000 rupees becomes due for the year but had not been paid by him. तो इसके लिए, इस हाउस प्रॉपर्टी के लिए इसने, अच्छा पहली बात तो ये सेल्फ ऑक्यूपाइड हाउस प्रॉपर्टी हो गई, ठीक है, सेल्फ ऑक्यूपाइड हाउस प्रॉपर्टी है और इसमें 6000 रुपए का इंटरेस्ट ऑन लोन है, तो डिडक्शन मिल जाएगा, बहुत आराम से मिल जाएगा, ठीक है। नेट एनुअल वैल्यू निल मान लेंगे और 6000 रुपए का, अ, वो मिल जाएगा, बहुत आराम से, अ, डिडक्शन मिल जाएगा। But he has not been paid, but has not been paid by him, क्योंकि इंटरेस्ट ऑन लोन का वो जो होता है वो तो आपका, अ, ड्यू बेसिस पर उसका डिडक्शन मिलता है, पेड बेसिस का कोई मतलब नहीं है। He has paid repair expenses of 1000 rupees during the year. तो ये तो हाउस प्रॉपर्टी है, हाउस प्रॉपर्टी में रिपेयर एक्सपेंसेस वगैरह का कोई खर्चा थोड़ी अलाउड होता है। Taxable income from business for this year amounts to 64,000 rupees. Compute gross total income of J for the assessment year 23-24. Very simple, हम लोग सीक्वेंशियली चलते हैं। सबसे पहले आता है आपका इनकम फ्रॉम सैलरीज, इसकी कोई सैलरी इनकम नहीं है। दूसरा हेड आता है इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, तो हाउस प्रॉपर्टी में सेकंड हाउस से इसकी प्रॉपर्टी आएगी जिसमें नेट एनुअल वैल्यू निल हो जाएगी और 6000 रुपए का ये इंटरेस्ट ऑन लोन पे करेगा, तो income from house property negative 6000 रुपए आ जाएगी। तीसरा हेड होता है पीजीबीपी। पीजीबीपी के अंदर 64,000 रुपए का आपको यहां पर दिख जाएगा, तो पीजीबीपी 64,000 रुपए की आपकी इनकम आ जाएगी। फिर ती-, चौथा हेड होता है कैपिटल गेन्स, कैपिटल गेन्स कुछ है नहीं। और पांचवा हेड होता है आपका, अ, अ, income from other sources. Income from other sources में सब लेटिंग वाली इनकम इसकी आएगी, तो सब लेटिंग करके ये 2400 रुपए महीना कमा रहा है, तो साल भर में क्या हो जाएगा, रेंट फ्रॉम हाउस वन चौबीस हजार, चौबीस सौ इंटू बारह, तो चौबीस सौ इंटू बारह कितना होता है, चौबीस सौ इंटू बारह, ये आता है अट्ठाईस हजार आठ सौ रुपए, ठीक है, ये आ गया 28,800 रुपए। उसके बाद ये इसमें कितना दे रहा है, 1000 रुपए पर मंथ दे रहा है ये लीज का रेंट, तो एक हजार इंटू बारह, तो बारह हजार रुपए ये लीज रेंट दे रहा है, बारह हजार रुपए ये लीज रेंट दे रहा है। 200 रुपए पर मंथ दे रहा है ये दरबान की सैलरी, तो 200 इंटू बारह, चौबीस सौ रुपए, चौबीस सौ रुपए ये दे रहा है दरबान की सैलरी, ठीक है। और उसके बाद 200 रुपए ये पर मंथ के इसलिए दे रहा है, interest on loan taken to pay for acquisition of the lease, ठीक है, तो 2400 रुपए ये लोन का भी दे रहा है, इंटरेस्ट ऑन लोन दे रहा है, 2400 रुपए इसका भी दे रहा है, तो 12,000 प्लस 2400 प्लस 2400 ये आता है 16,800, तो 16,800 के इसके ये आ गए।
ठीक, अट्ठाईस आठ सौ में से सोलह आठ सौ माइनस कर दो, अट्ठाईस आठ सौ में से सोलह आठ सौ माइनस कर दो, ये आता है बारह हजार रुपए, बारह हजार रुपए ये आ गया। तो income from other sources आपकी बारह हजार रुपए की आ गई। तो ग्रॉस टोटल इनकम कितना, negative six thousand, negative six thousand plus sixty four thousand plus बारह हजार, सेवेंटी थाउजेंड की आपकी ग्रॉस टोटल इनकम आ जाती है। सेवेंटी थाउजेंड रुपीज की आपकी ग्रॉस टोटल इनकम आ जाती है। And this completes your income from other sources. ठीक है, अगर लेक्चर पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि आपको सेशन कैसा लगा। एंड मैं आपको फटाफट से बता देता हूं कि आपको अनअकैडमी प्लस का Subscription कैसे लेना है। तो आप अनअकैडमी की वेबसाइट पर आओगे, स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करोगे, स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करने के बाद आप यहां पर ca पर क्लिक करोगे, ca पर क्लिक करने के बाद आप CA Intermediate पर क्लिक करोगे, CA Intermediate पर क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने ये वाला पेज खुल जाएगा। यहां पर आप Subscription प्लान्स पर आओगे और अभी रिपब्लिक डे का ऑफर चल रहा है। रिपब्लिक डे के ऑफर में अगर आप आज Subscription लेते हो तो आप लोगों को 30% का डिस्काउंट मिल जाता है। वैसे प्राइसेस 10% से स्लैश डाउन है, लेकिन आपको 20% का डिस्काउंट मिल जाएगा बाय अप्लाइंग माई कोड। तो आपको ओवरऑल 30% का डिस्काउंट मिल जाएगा। 10% से प्राइसेस ऑलरेडी स्लैश डाउन है, मेरा कोड लगाने से 20% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आप यहां पर प्लस पर आओगे, गेट प्लस पर क्लिक करोगे, गेट प्लस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने ये वाला पेज खुल जाएगा। इस पेज पर जब आप लोग आओगे तो यहां पर आप देख सकते हो, जैसे ही आप यहां पर मेरा कोड लगाओगे NISH10 और अप्लाई करोगे तो आपको 20% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो 10% से प्राइसेस ऑलरेडी स्लैश्ड है, 20% का आपको डिस्काउंट मिल गया। This offer is valid only till 28th of January, तो प्लीज इसको अच्छे से आप लोग अवेल कर लीजिएगा। I see you guys tomorrow, take care, अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।